Hello people, I hope you're doing wonderful, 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 and here we are towards the concluding sessions of FEMA. कल हमने क्या किया? कल हमने फेमा को पूरा एंड टू एंड खत्म किया। हमने फेमा के इनिशियल सेक्शंस देखे, फिर उसके चार आइसोलेटेड टॉपिक्स देखे और कल हमने वो भारी भरकम ईसीबी पढ़ा। और मैं अपेक्षा करता हूं कि आप एक बार घर से एक्सटर्नल कमर्शियल बोरिंग पढ़े होंगे, तो आपको लग रहा है कुछ बहुत डिफिकल्ट नहीं है। जो शुरुआत का पार्ट हमने चार्ट फॉर्म में किया, that is the complicated part. उसके बाद तो बहुत आसान आसान बल्कि पार्ट आ जाता है। तो पूरा का पूरा फेमा हो चुका है एकदम मस्ती में, and I am so sure that you going to kill the questions in the examination very comfortably. What is our target for the day? Understand very carefully. Today we're going to have a simple session, comparatively smaller session. Why? What we're going to do is, इस चैप्टर में हमारे कुछ डेफिनेशंस देखने बाकी थे, वो 10-15 मिनट की डेफिनेशंस है, सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हम पढ़ चुके हैं, वो डेफिनेशंस को हम देखेंगे। जो रिमेनिंग डेफिनेशन है इंपॉर्टेंट वाली सारी हम पढ़ चुके हैं। जो remaining capital account, current account हम पढ़ चुके हैं, पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया हम पढ़ चुके हैं, पर्सन पढ़ चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट वाली सारी हो चुकी है। जो रिमेनिंग वो देखेंगे। उसके बाद में आज का दिन डेडिकेट करेंगे हम सिर्फ मात्र केवल पास्ट ईयर क्वेश्चंस पे, सिर्फ पास्ट ईयर क्वेश्चंस पे। सर वाई इसके पास्ट ईयर क्वेश्चन थोड़ा समय लेंगे, because FEMA में कैसा होता है, थिंग्स कीप ऑन चेंजिंग, तो बहुत सारे पास्ट ईयर आंसर्स हैं जिसको मैं आपको चेंज करवाऊं, चेंज एज इन अभी अपडेटेड आंसर के हिसाब से हम पढ़ेंगे एकदम आराम से। तो आज का टारगेट सिंपल रहने वाला है कि सारे पास्ट ईयर क्वेश्चन कर लेंगे, so that tomorrow in a single day we can revise the entire FEMA and will be sorted. अब आज मैं थोड़ा पार्ट ऑफ फेमा रिवाइज कराता, कल कराता, उससे बेहतर है कि आज एक और बार आप रिवीजन कर लेंगे अच्छे से, एंड कल मैं एक ही वीडियो में पूरा का पूरा फेमा रिवाइज करवा दूंगा, सो that आप बच्चों के लिए बाद में रिवीजन के लिए भी काफी आसान रहेगा। I hope you are all with me, right? So let's start this session, this beautiful beautiful session with the remaining definitions. कोई दम की बात नहीं, आज का लेक्चर बहुत आसान होने वाला है। हाँ, आज के पास्ट ईयर क्वेश्चन में आपको बड़ा मजा आएगा, because I believe when you will see all the questions ना, जो ऐसे ट्रिकी होते हैं ना केस स्टडी फॉर्म के, ये ऐसा विनय ने ऐसा किया बताओ क्या होगा, ऐसे केस स्टडी क्वेश्चंस आप मस्ती से सॉल्व कर पाओगे। चलिए, तो बड़ा मजा आएगा आपको। तो फेमा में जनरली बच्चों को लगता है सरप्राइजिंग क्वेश्चंस बहुत ज्यादा हैं, बट आप देखोगे आई थिंक 90% क्वेश्चंस आपको बहुत लड्डू लगेंगे, ऐसा मेरी अपेक्षा है आपसे। तो देखेंगे, बड़ा मजा आएगा आज। अग्रवाल साहब बिल्कुल प्लान है वो भी करने का, बिल्कुल प्लान है, not immediately but definitely that is also in my to do list. Okay, चलिए हम बात करें रिमेनिंग डेफिनेशंस का। Adjudicating authority means an officer authorised in subsection 1 of section 16(1। बहुत बढ़िया बात है, ऐसी डेफिनेशन हमें पढ़ाते क्यों हैं लोग? तो कुछ डेफिनेशन है, रिमेनिंग हम सारी देख लें क्योंकि हमने गो थ्रू नहीं किया। तो the first definition talks about adjudicating authority. Adjudicating authority क्या बात करता है? It means an officer authorized under subsection 1 of section 16(1। तो 16 talks about adjudicating authority, तो उसमें जिसको डेजिग्नेट किया वो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी। कुछ काम की नहीं डेफिनेशन, कोई काम की नहीं है। एपेलेट ट्रिब्यूनल, वापस एक वैसी definition, appellate tribunal means the appellate tribunal for foreign exchange established under section 18, कुछ काम की नहीं है।
नेक्स्ट ऑथोराइज्ड पर्सन, ये हम पढ़ चुके हैं पहले, ठीक है, ये काम की है बट हम पढ़ चुके हैं, तो जो काम की होगी मैं स्टार मार्क कराऊंगा, ये हम पढ़ चुके हैं। Authorised person means an authorised dealer, money changer, offshore banking unit और any other person for the time being authorized under section 10(1 to deal in foreign exchange or foreign securities. So authorized person means authorized dealer, money changer or offshore banking unit or any other person who is authorized or any other person who is authorized to deal in foreign exchange, foreign security. काफी आसान। नेक्स्ट भैया जी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, बहुत से ज्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, बट हम इसको पढ़ चुके हैं कम से कम 50 बार। Capital account transaction means a transaction which alters the assets or liabilities. Capital account transaction means a transaction which alters the assets or liabilities including contingent liability. ये बात ध्यान रखनी क्योंकि हम बार-बार जब बोल रहे थे हम contingent पे ध्यान नहीं दे रहे थे, ठीक है। तो हमने क्या कहा, हमने पढ़ा capital account transaction refers to a transaction which alters the assets and liability of a person resident in India, his assets and liability outside India, और a person resident outside India, his assets and liability in India. तो हमने क्या पढ़ा है बार-बार, capital account transaction refers to a transaction which alters the assets and liabilities in India of a person resident outside India और assets and liability outside India of a person resident in India. तो ये हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, हमारे दिमाग में अच्छे से बैठा हुआ है, right. So what do you mean by capital account transaction? We are all sorted. Capital account transaction refers to transaction which alters the assets and liability in India of a person resident outside India or assets and liability outside India of a person resident in India. इसमें बस एक चीज ध्यान रखनी है, यहाँ पे it also includes contingent assets, contingent liability. So it means a transaction which alters the assets or liabilities including contingent liability outside India of a person resident in India. कि person resident in India की जो contingent liability भी outside India वो भी यहां पे इंक्लूड होती है। बस, तो contingent liability वाले पॉइंट को ध्यान रखना है। That what do you mean by capital account transaction? Capital account transaction refers to a transaction which alters the assets and liability including contingent liability outside India of a person resident in India or all the normal assets and liability in India of a person resident outside India. Simple. तो contingent liability सिर्फ किसके लिए इंक्लूड की गई है? PRI के लिए। Contingent liability सिर्फ किसके लिए इंक्लूड की गई है? PRI के लिए। PROI की contingent liability को इंक्लूड नहीं किया गया। मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से बताता हूं ताकि आपको अगर कहीं कंफ्यूजन है तो दिमाग में क्लियर हो जाए। What are they trying to say? What do you mean by capital account transaction? हम ये पढ़ते हैं alteration of assets and liabilities in India, alteration of assets and liability in India of any person resident outside India, or alteration of assets and liability outside India, alteration of assets and liability outside India of any person resident in India. ये हम पढ़ते हैं। What do you mean by capital account transaction? Capital account transaction refers to an alteration of assets and liabilities in India of a person resident outside India और alteration of assets and liability outside India of a person resident in India. यहां पर ये जो person resident in India के लिए, सिर्फ person resident in India के लिए उन्होंने कह दिया है any assets and liability outside India including contingent assets, including contingent liabilities, I'm sorry, including contingent liabilities. तो जो contingent liabilities अभी सर्टेन नहीं बट हो सकती है, वो भी, वो भी यहां पर PRI के लिए है। PROI के लिए ऐसा कुछ यहां पर नहीं है, ऐसा कुछ यहां पर नहीं है। तो very clear, what is the definition of capital account transaction? Capital account transaction refers to any transaction which has the effect of alteration of assets and liabilities outside India, including contingent liabilities of person resident in India, or alteration of assets and liabilities in India of a person resident outside India. I think कोई कंफ्यूजन की बात ही नहीं होगी, लेकिन मैं क्या चाहता हूं, सिर्फ मेरी खुशी के लिए इसे आप स्टिक नोट पे लिख के चिपका दो डेफिनेशन के वहीं पे ऊपर। ये स्टिक नोट लिख के चिपका दो, स्टिक नोट लिख के चिपका दीजिए वहीं पे फटाफट से, फुल स्पीड में, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। कुछ है ही नहीं आज, बहुत लाइटर नोट पे लेक्चर होने वाला है, एकदम मस्ती से, आपको पता भी नहीं चलेगा, सेशन खत्म हो जाएगा। फुल स्पीड में लिख लो ये।
चलिए यार, आशा करता हूं ये आपका हो चुका है। बस कंटिंजेंट लायबिलिटी वाला पॉइंट था, उसको ध्यान रखना है, बाकी तो इजी है। करेंसी क्या होता है, एकदम रेगुलर सी डेफिनेशन है, include all currency note, postal note, postal order, money order, cheque, draft, travellers cheque, letter of credit, bills of exchange and promissory note, credit card और such other similar instrument as may be notified by RBI. तो कहने का मतलब है जो भी हम बाहर मनी के स्वरूप में यूज कर सकते हैं वो सब करेंसी में इन्होंने इंक्लूड किया है, और इससे आरबीआई ने डेजिग्नेट किया। आरबीआई इसके अलावा चाहे तो किसी और पॉइंट को भी स्पेसिफाई कर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। करेंसी नोट्स क्या होता है कि जहां पे भी करेंसी नोट्स बोला है, सर नोट बोला है मतलब सिर्फ नोट, कॉइन हटा दो। नहीं बेटा जी, currency note means and includes cash in the form of coins and bank note. तो करेंसी नोट जहां लिखते हैं तो आप बार बार नहीं करेंसी कॉइन एंड नोट, जहां पे भी करेंसी नोट लिखा है उसका मतलब है currency coins as well as note. Okay, actually कैसा है, करेंसी कॉइन पे कोई लिमिट नहीं है, तो दैट मेक्स इट ऐसा थोड़ा सा special to focus. Current account transaction क्या होता है बेटा जी, बहुत बार पढ़ने के बाद वापस आते हैं हम एक स्टार मार्क डेफिनेशन पे। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन, फोकस करना अच्छे से। Current account transaction means a transaction other than a capital account transaction. Current account transaction means a transaction other than a capital account transaction. बहुत बढ़िया, तो हमने पढ़ा था कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन को तो प्रॉपर्ली एक्सप्लेन किया, और करंट अकाउंट क्या होता है, current account transaction refers to transaction which is not a capital account transaction and without prejudice to the generality of the foregoing such transaction includes, फिर हमने चार चीजें पढ़ी थी जो इंक्लूड करता है, payment due in connection with foreign trade, other current business service, short term banking credit facilities in the ordinary course of business, payment due as interest on loan, मतलब आपने लोन या इन्वेस्टमेंट किया है वो कैपिटल है, बट उस लोन पे इंटरेस्ट है या हमारे इन्वेस्टमेंट के ऊपर इनकम है, ये करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन है। तो interest on loan, income from investment, remittance for living expense of parents, spouse, children, parents, spouse, children के लिविंग एक्सपेंस के लिए हम रेमिटेंसेस कर रहे हैं, वो यहां पे कवर होता है। Expenses in connection with foreign travel, education, medical care of parents, spouse and children. तो हमारे पेरेंट्स, स्पाउस या फिर चिल्ड्रन जो हैं उनके फॉरेन ट्रैवल के लिए, एजुकेशन के लिए, मेडिकल केयर के लिए पैसे दे रहे हैं, लिविंग एक्सपेंस के लिए पैसे दे रहे हैं, ये सब करंट अकाउंट होता है। हम अच्छे से पढ़ चुके हैं पहले बहुत बार। What is export? Export with its grammatical variation, मतलब एक्सपोर्ट का आप अलग-अलग तरीके से यूज करो ग्रामेटिकली, सबका मतलब वही रहेगा। And cognate explanations means the taking out of India to a place outside India any goods, कोई भी गुड्स को आप भारत से बाहर लेके जा रहे हो, एक्सपोर्ट है। And provision of service from India to any person outside India, और अगर आप सर्विस दे रहे हो तो provision of service from India to any person outside India, तो गुड्स इंडिया से बाहर लेके जा रहे हैं या सर्विस इंडिया के बाहर दे रहे हैं, दिस इज एक्सपोर्ट। बहुत बढ़िया चीज है, ये सब मुझे पढ़ाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए थी। इंपोर्ट क्या है पहले वो देख लेते हैं। Import with its grammatical variation and cognate expression, कि इंपोर्ट आप इंपोर्टिंग, इंपोर्टर जहां भी यूज करते हैं उसका रेफरेंस यही है। क्या means bringing into India any goods और सर्विस। तो एक्सपोर्ट मतलब क्या, taking out of India any goods और provision of service giving outside India by person in India, that is export. Import bringing into India any goods और सर्विस, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बहुत ज्यादा स्ट्रेट है।
फिर आता है हमारा फॉरेन करेंसी, बहुत अच्छी बात है। क्या लैंग्वेज लिख दी है, foreign currency refers to a currency other than Indian currency, बहुत बढ़िया बात है। Foreign exchange means foreign currency and includes, foreign exchange means foreign currency and includes किसी भी प्रकार से जो आपके पास फॉरेन एक्सचेंज मतलब फॉरेन करेंसी है, फॉरेन करेंसी आपके पास तो अच्छी बात है, आपके जो आरएफसी अकाउंट उस ईएफसी अकाउंट में पैसा है या फिर किसी भी तरह से जो आप फॉरेन करेंसी के रूप में यूज कर सकते हो वो सब फॉरेन एक्सचेंज में आ जाता है। तो foreign exchange means foreign currency and includes deposits, credits and balances payable in any foreign currency. Deposits, credits and balances payable in any foreign currency. कि कोई भी फॉरेन करेंसी में आपके पास डिपॉजिट्स हैं, क्रेडिट्स या बैलेंसेस हैं। Further, draft, traveller cheque, letter of credit, bill of exchange expressed और drawn in Indian currency but payable in any foreign currency, ये भी फॉरेन एक्सचेंज है। कि आपका कोई भी चेक है, ट्रैवलर चेक है जो कि आपने इंडियन करेंसी में ड्रॉ किया है लेकिन this is payable in foreign currency. तो मान लीजिए मुझे अब्रॉड घूमने जाना है तो मैंने यहाँ पे पचास हजार रुपए देके पचास हजार का ट्रैवलर चेक दे दिया, ले लिया है, तो मैं अब्रॉड में मस्ती में घूम सकता हूँ और जहां पैसे की जरूरत है ट्रैवलर चेक दिखा के वहां किसी बैंक से पैसे ले सकता हूँ। तो इस प्रकार से फंक्शन करता है। तो ये सब चीज जो आप फॉरेन करेंसी के रूप में यूज कर सकते हैं वो सारी सारी उन्होंने फॉरेन एक्सचेंज में इंक्लूड की। Okay, draft, traveller's cheque, letter of credit और bill of exchange drawn by bank institution person outside India but payable in Indian currency, ये भी फॉरेन एक्सचेंज है। ये भी फॉरेन एक्सचेंज है कि भैया जी भले बाहर ड्रॉ किया है लेकिन यहां के यूज करना अलाउड है, यहां ड्रॉ किया है बाहर जाके यूज करना अलाउड है, दोनों वाइसा वर्सा। तो ये और ये पॉइंट सेम है, बस वाइसा वर्सा है। तो हमने यहां पे ड्रॉ किया है, यहां पे हमने ड्रॉ किया और उसको यूज बाहर जाके कर रहे हैं, फॉरेन करेंसी, फॉरेन एक्सचेंज बाहर ड्रॉ किया है, यूज यहां आके कर रहे हैं, foreign exchange. Foreign security means any security in the form of share, stock, bond, debentures or any other instrument. कोई भी सिक्योरिटी इस फॉर्म में डिनोमिनेटेड और express in foreign currency and includes security express in foreign currency. बहुत बढ़िया बात है। तो कोई भी स्टॉक बॉन्ड है जो कि फॉरेन करेंसी में डिनोमिनेटेड है, जो इंडियन रुपीस नहीं फॉरेन करेंसी में डिनोमिनेटेड है कि ये हंड्रेड डॉलर का है, फिफ्टी डॉलर का है, तो वो सब क्या foreign security. But where redemption और any form of return such as interest और dividend is payable in Indian currency, लेकिन उसका रिडम्पशन या डिविडेंड कुछ ना कुछ तो इंडियन करेंसी के फॉर्म में आ रहा है, that is foreign security. तो फॉरेन सिक्योरिटी का मतलब क्या हो गया, कोई भी फॉरेन सिक्योरिटी का मतलब क्या हो गया कि कोई भी ऐसा स्टॉक, शेयर, बॉन्ड जो कि डिनोमिनेटेड है फॉरेन करेंसी में but at the end redemption या फिर कोई ना कोई इंटरेस्ट पेबल कुछ ना कुछ होने वाला आपका इंडियन करेंसी में, तभी तो हम उसको पढ़ रहे हैं फेमा में। अगर वो डिनोमिनेटेड भी फॉरेन में और पे भी फॉरेन में कर रहा है तो, तो वो हमारे काम का ही नहीं हुआ ना। I hope you understanding. इस कंसेप्ट को आप रिलेट कर सकते हो the concept of foreign company. Foreign company तो सारी फॉरेन कंपनी हो सकती है, बट कंपनीज एक्ट के हिसाब से फॉरेन कंपनी कौन सी होगी जो कि भले ही इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया है बट उनका कुछ प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में है, तो हम उनको बोलते हैं फॉरेन कंपनी। अदरवाइज प्रैक्टिकली तो जिसका प्लेस ऑफ बिजनेस इंडिया में भी नहीं है उसको हम जनरल लैंग्वेज में फॉरेन कंपनी बोल सकते हैं ना, but under Companies Act foreign company would be a company जिनका incorporated outside India but they have a place of business in India. उस तरह से foreign security which is express in foreign currency but at the end redemption बोलो, इंटरेस्ट बोलो, कुछ ना कुछ इंडियन करेंसी में आने वाला है।
इंपोर्ट हो गया। पर्सन पहले हम पढ़ चुके हैं। पर्सन में ध्यान रखना एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, पर्सन जनरली बहुत इजी है। What do you mean by person? It means individual, HUF, company, firm, AOP, BOI, whether incorporated और not, every artificial juridical person not falling under any of the, uh, preceding sub clauses. यहां तक नॉर्मल है, ये तो हर बार ही आपने पढ़ा था। नई चीज क्या है यहां पर? Under FEMA even a branch office और an agency is termed as a person. तो हर एक branch office, normally branch office को सेपरेट लीगल एंटिटी मिलता ही नहीं है, तो ब्रांच ऑफिस का सेपरेट पर्सन नहीं होता है। बट फेमा के अंतर्गत branch office is considered as a separate person, क्योंकि ब्रांच ऑफिस का सेपरेटली आप पीआरआई कंसिडर करते हो, पीआरआई पीआरओआई, दैट्स व्हाई। तो ये पॉइंट ध्यान रखना है। Any agency office, branch office owned और कंट्रोल बाय सच पर्सन, ठीक है। फिर आता है पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया, ये तो हमने खोद खोद के पढ़ा है। That person resident in India means any person who stayed for more than 180 days in the preceding financial year and who has gone but excludes who has gone out of India for EBO or who has come to India for other than EBO. वापस बोलूंगा, देखना आप शायर के साथ में हो कि नहीं हो। Person resident in India refers to any person who stayed in India in the preceding financial year for more than 182 days, but excludes a person who has gone out of India for EBO or a person who's come to India for other than EBO. आशा करता हूं कि आप मेरे साथ में हो। Person resident outside India means a person who is not resident in India. Wow. Next is repatriate to India. कि इंडिया में repatriate करने का मतलब क्या है? Means bringing into India the realized foreign exchange. जो भी foreign exchange है इंडिया में लाना है। सेक्शन नंबर 8 9 हमने पढ़ लिया है। 8 says every money received should be repatriated and realized to India, and 9 talks about the exception to section number 8. पढ़ चुके हैं हम लोग, देख लेते हैं क्या लिखा है। It means bringing into India the realised foreign exchange and selling of such foreign exchange to an authorised person in India in exchange for rupees. कि जैसे ही हमारे पास आया रिपैट्रिएट कराना है, मतलब क्या है, एपी के पास जाना है, ऑथराइज्ड पर्सन बोले ये लो फॉरेन करेंसी और मुझे रुपीस दे दो, दैट इज रिपैट्रिएशन। और the holding of realised amount in an account with the authorised person India to the extent notified by RBI. या फिर आप अपने जो कुछ अकाउंट कहते हैं ना, फॉरेन करेंसी अकाउंट वगैरह, रेसिडेंट फॉरेन करेंसी अकाउंट वगैरह, तो वैसे अकाउंट में होल्ड कर सकते हो with AP. So what do you mean by repatriation? बाहर से जो भी आपकी अर्निंग आई है, या तो वो उसको आप इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करा लो अभी के भी, इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करा लो, या फिर आप उसको जो फॉरेन करेंसी अकाउंट्स होते हैं उसमें होल्ड करके रख सकते हो। This is also termed as repatriation. It includes use of the realized amount for discharge of debt or liability denominated in foreign exchange, and the expression repatriation shall be construed accordingly. इसका मतलब अगर हमारा कोई लोन वगैरह था वो हमने पे भी कर दिया है तो भी रिपैट्रिएशन ही माना जाता है कि हाँ भैया आपका ही लोन था ना इंडिया का, एक लायबिलिटी थी इंडिया की, वो आपने पे ऑफ कर दिए, that is also covered as repatriation. तो आपने ऑथराइज पर्सन से कन्वर्ट करा के रुपीस दे लिए, आपने ऑथराइज पर्सन के पास ही अकाउंट में होल्ड कर रखा है, या फिर आपका कोई लोन वगैरह था बाहर वो आपने पे ऑफ कर दिया, ये सब रिपैट्रिएशन में इंक्लूड होता है। कहने का मतलब इंडिया की लायबिलिटी आपने कम कर दी है बाहर से, अगर आपको ओ करते हो ओवरऑल तो इंडिया की लायबिलिटी में काउंट होता है ना, वो कम कर दिया, फिर इंडिया के एसेट्स बढ़ा दिया अपने फॉरेन करेंसी में, चलेगा, दैट इज रिपैट्रिएशन।
Last is security. Sir हमने पढ़ लिया ना बॉन्ड वगैरह सब, आपने पढ़ा है फॉरेन सिक्योरिटी क्या होती है, कोई भी बॉन्ड कोई भी स्टॉक वगैरह which is denominated in foreign currency and which has some income payable और द फाइनल रिडम्पशन इन इंडियन रुपीस, ये आपने पढ़ लिया फॉरेन सिक्योरिटी। अब यहाँ पे पढ़ रहे हैं what do you mean by security, पता है आपको जनरल लैंग्वेज में क्या कह रहे हैं यहाँ पे, फोकस करना अच्छे से। Means share, stock, bonds and debentures. Government securities is defined Public Debt Act. Saving certificate to which the Government Saving Certificate Act applies, deposit receipts in respect of deposit of securities and units of Unit Trust of India, UTI के units established under section 1 of section 3 of UTI or any mutual fund and include certificate of title to securities but does not include certificate title of security but does not include, क्या इंक्लूड नहीं करता है सिक्योरिटी में, ध्यान से सुनना, bill of exchange, promissory note other than government promissory note, मतलब गवर्नमेंट प्रोमिसरी नोट को आप सिक्योरिटी में इंक्लूड करते हो लेकिन नॉर्मल प्रोमिसरी नोट को नहीं करते हो, other than government promissory note और any other instrument which may be notified by RBI as security. तो सिंपल तरीके से बोला सिक्योरिटी का मतलब क्या, कोई भी बॉन्ड बोल दो, कोई भी शेयर बोल दो, कोई भी स्टॉक बोल दो, कोई भी डिबेंचर बोल दो, कोई भी सेविंग सर्टिफिकेट बोल दो, डिपॉजिट सर्टिफिकेट बोल दो, डिपॉजिट रिसीट बोल दो, यूनिट्स ऑफ यूटीआई बोल दो, units of any mutual fund बोल दो, ये सब सिक्योरिटी है। भारत के अंदर ये सब सिक्योरिटी है, ठीक है। लेकिन कोई भी प्रोमिसरी नोट या बिल ऑफ एक्सचेंज ये सिक्योरिटी नहीं है, लेकिन government issued promissory note security, या फिर आरबीआई ने किसी और को भी सिक्योरिटी बोला तो सिक्योरिटी। ये सब आपके एग्जाम रिकॉर्ड से इतने काम के नहीं है, बट ठीक है, एक बार पढ़ना हमारी जिम्मेदारी होती है ताकि आप कहीं पे भी परेशान ना हो। मॉड्यूल का एक एक वर्ड पढ़ के जाना हमारी जिम्मेदारी होती है। ओके, सर्विस का मतलब क्या है? बहुत बढ़िया सर, यही तो पढ़ने हम आज उठे थे, आज यही तो पढ़ने आए हैं। Service means service of any description which is made available to potential user and includes the provision of facilities in connection with banking, financing, insurance, medical assistance, legal assistance, chit fund, real estate, transport, processing, supply of electrical other energy, boarding or lodging with both entertainment, amusement or the purveying of news or other information, but does not include the rendering of any service free of charge or under a contract of personal service. तो क्या कह रहे हैं कि सर्विस मतलब क्या, किसी भी प्रकार की सर्विस दे रहे हो आप, बैंकिंग, इंश्योरेंस, आप किसी भी प्रकार की सर्विस दे रहे हो, वो सब सर्विसेज में इंक्लूड होंगे। लेकिन क्या इंक्लूड नहीं होगा, फ्री में अगर कोई सर्विस दे रहे हो या पर्सनल सर्विस दे रहे हो तो ये सब इंक्लूड नहीं होगा सर्विस में अंडर फेमा। तो फेमा में सर्विस में ये सब इंक्लूड नहीं होता, अदरवाइज सब कुछ इंक्लूड हो रहा है। ट्रांसफर मतलब क्या? ट्रांसफर का मतलब कोई प्रॉपर्टी के ट्रांसफर किया, transfer means what all, sale, purchase, exchange, mortgage, pledge, gift, loan और any other form of transfer of right, title, possession और लीन। तो सब चीजें ट्रांसफर इंक्लूड होती है। आप गिफ्ट कर रहे हो, आप दे रहे हो, आप उसको, उसको इनहेरिटेंस में जा रहा है, उस व्यक्ति को आपने सेल किया, उसने परचेज किया, मॉर्गेज, लीज, सब यहाँ पे ट्रांसफर वर्ड में इंक्लूड होता है। When they use the word transfer they mean everything, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे डेफिनेशन है, आपके काम के डेफिनेशन जो है मैंने चार मार्क करवाई है। ट्रांसफर काम करनी है, सर्विस काम करनी है, सिक्योरिटी काम करनी है, रिपैट्रिएट टू इंडिया जो है ना वो वैसे तो पढ़ा दिया था पहले, बट ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा काम करनी है, बट स्टार मार्क एक तो कर लो, यू नेवर नो। मतलब मैं बता रहा हूँ कौन सी डेफिनेशन आपके एग्जाम में लिखने के लिए काम आ सकती है कभी कभी। तो repatriate to India star mark कर लिया।
Person resident in India of course star mark की, तो भाई इस पे तो भर भर के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, but I don't think you will face any problem. Person important है, पर्सन इंपॉर्टेंट क्यों है? बिकॉज उसका लास्ट पॉइंट, ठीक है। और अगर कहीं एग्जाम में कभी लिखने की जरूरत पड़ जाए, फॉरेन सिक्योरिटी से भी काम नहीं, फॉरेन एक्सचेंज से भी ज़्यादा काम नहीं, एक्सपोर्ट से भी ज़्यादा काम नहीं पड़ने वाला है आपका। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन काम का है, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन काम का है, ऑथराइज्ड पर्सन काम का है, and that will be all, that will be all. I hope you are sorted with the chapter. तो बेटा जी क्या हुआ है, हमने जो डेफिनेशंस पढ़ ली थी, पढ़ ली थी, मैंने कहा था हार्डली कुछ समय लगने वाला है। We are done with the definitions, it is on a very lighter note, कोई परेशानी की बात ही नहीं है। अब हमें समझना है कि इस चैप्टर में हम क्या करने वाले हैं। आज का हमारा टारगेट बहुत आसान सा है, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में बताया, what are we to do, we are going to hit the questions. इन क्वेश्चंस को आज करते हैं, आपको बहुत ध्यान रखना है, एंड ट्रस्ट मी, मतलब आप एकदम कॉन्फिडेंस से लबरेज हो जाएंगे ये सारे क्वेश्चंस करने के बाद। I believe 90% of the questions you will be able to handle very comfortably. 10% of questions ऐसे रहेंगे जिसमें आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, पढ़ना ऐसे पड़ेगा कि आप थोड़ा और रिवीजन करोगे तो उसके बाद में you will be very comfortable. अभी हमारा रिवीजन हुआ नहीं है। बाकी जो जो कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, मतलब फेमा में आप देखोगे तो ज्यादातर क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं जिसमें हमने टाइम बहुत लिया। हमने जब फेमा पढ़ा है तो हमने सबसे ज्यादा समय कहाँ पे इन्वेस्ट किया, हमने सबसे ज्यादा समय इन्वेस्ट किया है P R I, P R O I पे, उसके बाद में capital account transaction, current account transaction किया, उसके बाद हमने सब कुछ पढ़ा, पर यहाँ पे इन दोनों पे हमने बहुत ज्यादा समय इन्वेस्ट किया और उसको हमने बार बार रिवाइज किया। तो आज आपको पता चलेगा कि शुभम सुखलेचा पागल नहीं है जो रोज आके बोलता था। So you'll see that, uh, exam lookout से these topics are very important. When you'll see, you'll realize yourself कि फेमा के आधे क्वेश्चन इन्हीं दो टॉपिक पे आते हैं, बाकी पूरा फेमा एक तरफ, सब एक तरफ, और सिर्फ ये दो टॉपिक एक तरफ, PRI, PROI, capital account transaction, current account transaction. And मुझे लगता है कि आप कर पाओगे। I am so confident that you will be able to handle. मतलब मुझे लगता है अभी इस लेवल पे भी आप 60 टू 70% क्वेश्चन तो खुद से कर पाओगे without my help at all. चलिए यार देखते हैं क्या स्टेटस है, फोकस करना 100%। चलिए अब कहां पर है आप बच्चे, यहां पर। चलो so let's hit all the past year questions. एकदम दिल थाम के बैठो, आपको मजा आ जाएगा, है ना। और ये क्वेश्चन थोड़े चैलेंजिंग भी होते हैं तो आपको करने मजा आएगा। एंड द क्वेश्चन का quantum is also more, they have I think more than 45 questions we have to discuss. तो एकदम ग्रेजुअली जाएंगे, एकदम कंफर्टेबली, ठीक है। और कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स जो है ना वो इसमें थोड़े से चेंज करने हमको, हम चेंज भी कर देंगे। आई वांट यू पीपल एकदम मस्ती से to do this question by yourself. रुको रुको, पहले मैं क्वेश्चन डिस्कस करता हूं, फिर आप पहले अपने आंसर का ओपिनियन बनाना कि आपके हिसाब से आंसर क्या है, और फिर हम आंसर डिस्कस करेंगे तो मजा आएगा, ठीक है ना। चलो, mister Ram, citizen of India, left India for employment in USA. Mister Ram जो इंडिया के सिटीजन है, उन्होंने इंडिया छोड़ दिया for employment in USA, okay, on 1 June 2002। 1 June 2002 में वो छोड़ के चले गए। Mister Ram purchase the flat in New Delhi for 15 lakh in September 2003। 1 June 2002 में जा चुके हैं। उसके बाद में वहां पे वो पैसा कमा रहे हैं अब्रॉड में, और उन्होंने इंडिया में 2003 के अंदर एक नया न्यू दिल्ली के अंदर फ्लैट लिया है 15 लाख रुपीस में, ठीक है। 15 लाख में फ्लैट कौन सा मिल रहा है ये सब डिस्कशन नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पे आ रहे हैं 2003 की बात है, ठीक है। क्या एक व्यक्ति जो फॉरेन करेंसी में कमा रहा है, जो बाहर है, पर्सन रेसिडेंट आउटसाइड इंडिया, वो क्या इंडिया में इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज कर सकता है?
A person resident outside India purchasing immovable property in India, दिमाग दौड़ाओ ये कहां पर है, कौन सी लिस्ट में आएगा? Capital account transaction, current account transaction, prohibited, permissible, freely permissible, कहां आएगा? सर बाहर का व्यक्ति, आप सोचो, मेरे से पहले आपके दिमाग में आंसर होना चाहिए। सर बाहर का व्यक्ति है, वो इंडिया में फ्लैट ले रहा है, असेट हो रहा है, तो ऑल्ट्रेशन ऑफ असेट हो रहा है, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है, ठीक है। कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन कैसे हो गया ये? Because a person outside India, उसका ऑल्टर हो रहा है इंडिया में, असेट ना, असेट बढ़ रहा है। अब यहाँ पे कहाँ आएगा सर? प्रोहिबिटेड में तो नहीं है, फ्रीली परमिसिबल में तो दो ही थे, अमोर्टाइजेशन ऑफ लोन वो भी नहीं है, और, uh, depreciation of, uh, investment in the ordinary course of business वो भी नहीं है। तो ये सर शेड्यूल 1 शेड्यूल 2 में कहीं आता है क्या? शेड्यूल 1 पी आर आई के लिए है, शेड्यूल 2 पी आर ओ आई के लिए है, तो पी आर ओ आई इंडिया में, हाँ हाँ वहां पे पॉइंट था that a person can invest in immovable property in India. तो क्या mister Ram immovable property in India में इन्वेस्ट कर सकता है? Yes, that is given the schedule 2 of foreign exchange management, उसका पूरा foreign exchange management permissible capital account transaction regulation 2000। तो ये सब मैं आपको रिवीजन बताऊंगा एग्जैक्टली कौन कौन सी रेगुलेशंस हैं। So under, uh, schedule 2 of foreign exchange management permissible capital account transaction regulation 2000, it is given that a person resident outside India can purchase immovable property in India. अभी तक तो क्वेश्चन पे गए भी नहीं, क्या पूछा, ये तो हमारे दिमाग में बैकएंड पे चल रहा है। I hope you are all with me. मतलब जो मैं जो बोल रहा हूं उसके पहले अगर आप सोच पा रहे हैं ना, तो फिर इतनी मेहनत करने का कुछ पर्पस सर हुआ है। तो I hope you are able to think it prior to me telling you. Next, his brother mister Gopal employed in New Delhi. Gopal India में ही रहता है। Also purchase a flat in the same building in September 15 lakh. उसने 15 लाख का फ्लैट खरीदा। Wonderful. Mister Gopal's flat was financed by loan from housing finance company and the loan was guaranteed by mister Ram. सुनना, तो ये जो गोपाल भाई इंडिया में ही रहता है, उसने भी 15 लाख का फ्लैट खरीदा और ये 15 लाख का जो फ्लैट है, this flat has been taken on loan. Loan के टाइम पे बैंक ने गारंटी मांगी, तो गारंटी किसने दी? राम ने, जो अब्रॉड में बैठा है। तो क्वेश्चन वापस आया कि एक पर्सन जो कि अब्रॉड में है वो क्या इंडियन व्यक्ति के लिए गारंटी दे सकता है क्या? वो क्या इंडियन व्यक्ति के लिए गारंटी दे सकता है क्या? दे सकता है क्या? दे सकता है, दे सकता है। ये कहीं पढ़ा है क्या? वहीं शेड्यूल 2 में ही पढ़ा है that a person resident outside India can issue guarantee for a person resident in India. A person resident outside India can issue guarantee for a person resident in India. ये भी वहां पे ही पढ़ा है, 100% फोकस यहाँ पे। ये देखो, ये आगे पूरी पूरी लिस्ट, ये शेड्यूल 2 1 है, ये पी आर आई के लिए, शेड्यूल 2 पी आर ओ आई के लिए। देखो, acquisition and transfer of immovable property in India by person resident outside India allowed है। Further, guarantee by person resident outside India in favour of on behalf of a person resident in India, ये दोनों चीजें अलाउड है ना।
ये दोनों चीजें अलाउड है। तो ये हमने पढ़ी थी और ये बिल्कुल सही तरीके से पढ़ी थी कि हमारे शेड्यूल 2 के अंदर कहा गया है these are permissible transaction, but these transaction can be entered only after obtaining approval from RBI. कि आरबीआई से अप्रूवल लेने के बाद आप ये कर सकते हो। ये परमिसिबल ट्रांजैक्शन है, फ्रीली परमिसिबल नहीं है, परमिसिबल ट्रांजैक्शन है। तो आरबीआई के अप्रूवल के बाद कोई भी व्यक्ति who is outside India can buy immovable property in India and can give guarantee for a person in India. I hope you are all sorted. चलो अब इसका जो आंसर है वो आंसर के कंटेंट पे आपको ध्यान नहीं देना। क्यों नहीं देना? बिकॉज इस आंसर के कंटेंट में उन्होंने कुछ और बात बोली हुई है, ठीक है। तो हमने जो आंसर डिस्कस किया वही आपको ध्यान रखना है। What have we discuss, we have very clearly discuss that this person Mister Ram can, yes this is the conclusion. तो इन्होंने जो लिखा है ये आंसर कट कर देना है, कहां से कहां तक कट कर देना देख लो। तो मैं आपको सारे आंसर डिस्कस करूंगा। क्यों ये कट कर रहे हैं हम लोग? बिकॉज फेमा एक ऐसा लॉ है which keeps on changing, right. तो हम आंसर्स लिखेंगे हमारे पर्टिकुलर अटेम्प्ट के ऊपर। एक चीज और ध्यान रखिएगा आप बच्चे, you will, you do not have to worry कि सर हमारे अटेम्प्ट में अगर कुछ चेंज हो गया तो सर हम अभी आपसे क्लास में पढ़ रहे हैं and what if there is any change in our attempt. हर अटेम्प्ट के पहले I will be coming up with a video with respect to changes for that particular attempt. उसके दो रीजन होते हैं। एक रीजन तो यह है कि चेंज बेटा जी आपने पढ़ना ही है ना, तो आप जैसे अभी पढ़े तो भी पढ़ सकते हैं। एग्जाम के उसको एक महीने पहले, डेढ़ महीने पहले, दो महीने पहले पढ़ने की इंपॉर्टेंस क्यों होती है? बिकॉज कभी भी जो चेंजेस पहली बार जिस अटेम्प्ट में एप्लीकेबल हो रहे हैं, आई रिपीट सुनना, जो चेंजेस किसी अटेम्प्ट में पहली बार एप्लीकेबल हो रहे हैं उस अटेम्प्ट के लिए वो चेंजेस काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं। आपने सुना होगा अपने सीनियर से या फिर इंटरमीडिएट पे देखा होगा, अमेंडमेंट से क्वेश्चन आता है। तो जो भी चेंजेस पहली बार किसी अटेम्प्ट के लिए एप्लीकेबल होते हैं उस अटेम्प्ट में वो चेंजेस काफी इंपॉर्टेंट रहते हैं, इसलिए उसको एक सेपरेट वीडियो से पढ़ना is preferable only, that's my opinion, right. तो अगर कभी भी कुछ चेंज आएगा फर्दर आपके अटेम्प्ट के लिए भी, तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाएगा for the topics I teach you, right. So you don't have to worry. Just चलो अब बात करते हैं यहाँ पे हम लोग ये तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन देखा, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है। मैं बस ये अपेक्षा करूं कि आपके दिमाग में भी ये आंसर बना होगा कि हाँ राम इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज भी कर सकता है, राम गारंटी भी दे सकता है after approval of RBI, this is provided under schedule 3। ये परमिसिबल ट्रांजैक्शन है। इन्होंने पूछा नहीं आरबीआई के अप्रूवल के बारे में, बट इतना सा पूछा कि परमिसिबल ट्रांजैक्शन है क्या। इनका क्वेश्चन क्या है? इनका क्वेश्चन इतना सा है, examine with reference to the provision of FEMA whether purchase of flat and guarantee by Mr. Ram are capital account transaction, क्या कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है, and whether these transactions are permissible. तो उन्होंने दो ही क्वेश्चन पूछे, कैपिटल है कि नहीं और परमिसिबल है कि नहीं। What you have to do, pen this thing down. ये जो मैंने लिखा है पेन डाउन करो, जो मैंने लिखा है पेन डाउन करो। Both the transactions are capital account transaction, वो दोनों कैपिटल ना, बिकॉज दोनों से असेट और लायबिलिटी चेंज हो रहा है। बिल्कुल सर, गारंटी देने पे प्रपोज लायबिलिटी ना, एक प्रपोज लायबिलिटी है तो वो 110% बनता है। तो गारंटी देने पे भी, गारंटी देना is also capital account transaction. Capital account transaction में वो एक्सप्रेसली लिखा हुआ है, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन के परमिसिबल ट्रांजैक्शन में वो एक्सप्रेसली लिखा हुआ भी है, राइट। तो pen it down, both the transactions are capital account transactions and are under permissible transaction under Schedule 2 of Foreign Exchange Management Permissible Capital Account Transaction Regulation 2000. तो इस रेगुलेशन के शेड्यूल 2 के अंदर ये दोनों आते हैं, तो दोनों परमिसिबल ट्रांजैक्शन आरबीआई के अप्रूवल से हो सकता है and both are capital account transaction. I hope you are able to catch this up. I hope you understand. तो अगर इतना समय इन्वेस्ट नहीं किया रहता तो ये क्वेश्चन समझ नहीं आता कहां से, बट आई बिलीव कि you are able to comfortably recall because we invested so much time and that people call, that is the reason why people call FEMA difficult, but I don't think you will be facing difficult. मैं आपको कह रहा हूं ना कि मेजॉरिटी क्वेश्चंस, 80% क्वेश्चंस आपको ऐसे आ जाना चाहिए, you should be able to solve that. चलो next question, a company incorporated in UK. आप बच्चों ने आंसर नहीं देखना है कभी भी, मैं आपको पहले कोई क्वेश्चन इंटरप्रेट कर रहा हूं, फिर आप बच्चे खुद से आंसर कैलकुलेट करने की कोशिश करो कि क्या आंसर होना चाहिए। A company incorporated in UK, UK की इंकॉर्पोरेटेड कंपनी है, established a branch at Chennai. What is the residential status of the Chennai branch? पहला क्वेश्चन समझ में आया कि चेन्नई में एक ब्रांच ओपन की जो which is a branch of a company incorporated in UK, ठीक है। So it's a branch owned or controlled by person resident outside India, owned or owned or controlled by an entity outside India. Okay, तो ये क्या रेसिडेंट है क्या? सबसे पहली चीज तो क्या इसका रेसिडेंशियल स्टेटस है? अब आप बच्चों को अच्छे से पीआरआई की डेफिनेशन याद आ रही होगी। पीआरआई की इंडिविजुअल की डेफिनेशन तो पूरी लंबी थी, फिर अदर देन इंडिविजुअल की कितनी इजी थी। Any entity incorporated in India is a PRI, Tata Motors का एग्जांपल लिया था। और एनी ब्रांच ऑफिस और agency in India even if it is owned और controlled by outside India is PRI. Apple का कोई ब्रांच इंडिया में तो पीआरआई होगा, याद आ रहा है, तो ये वहीं पे कवर हो जाएगा ना। थर्ड पॉइंट क्या था कि अगर कोई पीआरआई इंडिया में है वो that owns और controls any branch outside India, then that branch outside India is also PRI. चित भी मेरी पट भी मेरी से मैंने आपको पढ़ाया था, क्लियर है। तो सबसे पहली चीज तो ये समझ में आनी चाहिए कि चेन्नई ब्रांच का स्टेटस क्या होगा। तो चेन्नई ब्रांच का स्टेटस सर ये पीआरआई होगा, भले it is owned और control by entity outside India, it is in India PRI. Further, the Chennai branch proposed the purchase of some immovable properties Chennai for the purpose of its business. तो चेन्नई ब्रांच ने बिजनेस के लिए इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज करने का सोचा। Is it a capital account transaction? Now think very carefully. Chennai branch is a PRI. PRI है। पीआरआई अगर इंडिया में कुछ असेट ले रहा है तो कोई कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन होगा क्या? नहीं ना। पीआरओआई का इंडिया में अगर कोई असेट बनता है तो that is a capital account transaction. PRI का इंडिया के बाहर अगर कोई एसेट बनता है that is a capital account transaction. लेकिन अगर पीआरआई का इंडिया में एसेट बनता है तो वो कहां से capital account transaction? Within the meaning of this is this of FEMA, are there any restriction under the Foreign Exchange Management respect of such acquisition? कोई रेस्ट्रिक्शन आने वाला है क्या? चलो फोकस करो।
सबसे पहले क्या, the Chennai branch is a resident in India. Of course सी बात है, क्या रेसिडेंट इन इंडिया क्यों होने वाला है? क्योंकि हमारे डेफिनेशन में clearly it is resident in India. And next point, this acquisition is not a capital account transaction. Why it is not a capital account transaction? Because ये पीआरआई है, तो पीआरआई का इंडिया में अगर एसेट एंड लायबिलिटी ऑल्टर हो रहा है तो वो कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन थोड़ी होगा। अरे मैं शुभम सुखलेचा, शुभम सुखलेचा ने एक फ्लैट खरीदा, तो क्या ये कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है? नो, फेमा को इससे कोई लेना देना ही नहीं है। तो पीआरआई करता है, कोई लेना देना नहीं है। There is no restriction on acquisition of immovable property in India by Chennai branch, because PRI India में अगर कुछ एक्वायर करता है तो कोई रेस्ट्रिक्शन की बात ही नहीं आती है। I hope you are able to crack it before me. चलिए अब ये क्वेश्चन मैं चाहता हूं कि आप ट्राई करो without my help at all. अरे देखो गधों कैसा है यार, आप मस्ती से घर पे बैठ के वीडियो लेक्चर देख रहे हो, तो आप चाहो तो फटाफट फास्ट फॉरवर्ड करके और देख सकते हो आंसर को, या फिर आप चाहो तो अपनी बुक को ऐसे ऊपर देख के और उसमें आंसर देख सकते हो, but that will defeat the purpose. You to see. अब इसमें मैं कुछ ना क्वेश्चन में हेल्प कर रहा हूं ना कुछ कर रहा हूं, यू हैव टू ट्राई कि आप पूरा क्वेश्चन खुद से करो, फटाफट से ट्राई करो। क्वेश्चन नंबर 3, आंसर देखने की गलती मत करना, आंसर पूरा अपना ओपिनियन बना लो कि क्या होगा। गिव इट अ ट्राई, आप कर लोगे, I am so confident you will be able to do it. वो चलिए यार, आई गेस आप आंसर मस्ती से बना पा रहे हो। क्या आंसर बनाया आपने यार? Examine whether the following branches can be considered person resident in India under the FEMA. ABC Limited, a company incorporated in India, establishes a branch at London on 1st January. बताओ, ABC, a company limited incorporated in India, establishes a branch at London on 1st January. अरे यार, this is a branch office of a PRI. PRI का सबसे पहले क्या बोलेंगे? ABC Limited PRI है तो उसका ब्रांच ऑफिस आउटसाइड इंडिया, ये भी PRI होगा। Further, Messrs XYZ, a foreign company, established a branch at New Delhi on 1st January. The branch at New Delhi controls the branch at Colombo. ये इंटरेस्टिंग है। सबसे पहले XYZ a foreign company, ये फॉरेन कंपनी है, उसने एक ब्रांच बनाई न्यू दिल्ली में, इंडिया में। So any branch in India even owned or controlled by outside India, वो पीआरआई रहेगा इंडिया का ब्रांच, तो इंडिया का ब्रांच पीआरआई हो गया। अब सुनो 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 सुनो, कोलंबो में एक और ब्रांच बनी which is owned or controlled by Indian branch. तो एक पीआरआई अगर इंडिया के बाहर कोई ब्रांच को ओन और कंट्रोल करेगा तो बाहर वाली ब्रांच भी क्या हो जाएगी? पीआरआई। तो इस केस में कोलंबो भी पीआरआई, न्यू दिल्ली भी पीआरआई, एक्सवाईजेड पीआरओआई रहेगा ऑफ कोर्स।
I hope you are able to crack it up. वही डेफिनेशन पीआरआई की जो हमने इतनी बार देखी। चलिए wonderful, and I am so confident आप कर पाएंगे। मैंने क्लियरली बताया क्या, ABC limited a company incorporated in India is a person resident in India. ये फर्स्ट वाले की बात करें, इनकॉर्पोरेटेड इन इंडिया तो पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया होगा, तो कोई डाउट की बात नहीं है। And the London branch is also a person resident in India. London branch established by ABC, yes, London branch की बात हो रही है। London branch is also PRI. Further New Delhi वाला जो है is a resident in India, New Delhi वाला ब्रांच तो ऑफकोर्स पीआरआई रहेगा। फर्दर कोलंबो वाला ब्रांच इंपॉर्टेंट है, कोलंबो वाला branch which is controlled by the branch is New Delhi, refer the question, is also person resident in India. तो कोलंबो इज आल्सो पीआरआई और दिल्ली इज आल्सो पीआरआई। हाँ, जो पहला वाला फॉरेन कंपनी हो तो बाहर का है, वो इनकॉर्पोरेट आउटसाइड इंडिया। वो give it a try. Question number 4, अब थोड़ा स्पीड में करेंगे आ रहा हूं। Give it a try, right? Question number 4, give it a try, try question number 4, full speed में आ रहा हूं। Give it a try, give it a try, give it a try, give it a try, give it a try. चलिए, Printex Computer is a Singapore-based company having several business unit all over the world. It has a unit of manufacturing computer printer with its headquarter at Pune. Pune में है उनका, बहुत बड़ा सिंगापुर की कंपनी है, पुणे में उनका हेडक्वार्टर है। It is a branch in Dubai which is controlled by headquarter in Pune. What will be the residential status under FEMA of printer units in Pune and that of Dubai? Pune के सारे प्रिंटर यूनिट्स जो है ना वो पीआरआई हो जाएंगे। क्यों? Because it is a branch in India owned और कंट्रोल्ड बाय आउटसाइड इंडिया, फिर भी पीआरआई। और दुबई का जो यूनिट है वो भी पीआरआई हो जाएगा because it is owned और controlled by a branch by PRI in India. India का पीआरआई अगर अब्रॉड में भी कोई ब्रांच को कंट्रोल करता है, ओन करता है, तो वो भी पीआरआई हो जाता है। दुबई भी पीआरआई है, दुबई भी पीआरआई है, पुणे के यूनिट्स भी पीआरआई हैं। सिर्फ जो सिंगापुर का प्रिंटेक्स कंपनी, सिंगापुर की कंपनी, वो पीआरओआई है, बाकी ये दोनों पीआरआई हैं। आई थिंक आपको बहुत लड्डू लग रहा होगा, बहुत आसान लग रहा होगा, ठीक है ना, एकदम अस्सी से। इस आंसर में बस एक चीज, हाँ सुनो ना, हाँ पास्ट ईयर क्वेश्चन आज पढ़ने के बाद एक और खास चीज सीखेंगे हम। कल जब हम रिवीजन करेंगे ना, तो जिन टॉपिक्स में हमें दिख रहा है कि इसमें तो बार बार क्वेश्चन आ रहा है, जैसे कि पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया पे, तो इसका तो सेक्शन सबसेक्शन दिमाग में बिठा के जाना है, बिकॉज हमें लगता है कि एग्जाम में इस पे क्वेश्चन आ ही सकता है, तो हमें पूरा ध्यान रखना चाहिए ये सेक्शन है, इसका फर्स्ट सबसेक्शन ये कहता है, इसका फर्दर सबसेक्शन ये कहता है, सबसेक्शन ये कहता है, ताकि एग्जाम में आंसर ऐसा लिखे कि एग्जामिनर दीवाना हो जाए, ठीक है। तो ये दिमाग में ध्यान रखना है। Further, after I'll be of course discussing all the questions, I'll be expecting you to read all the answers once. इन्होंने बहुत एक्स्ट्रा कंटेंट दे रखा है, बट एक बार आप रीड करके थरा रहेंगे।
जहां मुझे लगता है कुछ चेंजेस है वो मैं कराएगा। यहाँ पे जो लास्ट पॉइंट है ना, ये मुझे इतना सही नहीं लगता। I think we'll write a better answer here. क्या लिखा है यहाँ पे देखो लास्ट पॉइंट में, हाउएवर दुबई ब्रांच, अब दुबई ब्रांच की बात कर रहे हैं, though not owned is controlled by print units in Pune which is a person resident in India, hence prima facie it may be possible to hold a view that the Dubai branch is a person resident in India. तो ये बात तो सही है, दुबई ब्रांच भी पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया है। यहाँ पे समझो इन्होंने क्या चीज को समझाने की कोशिश की है, क्या कहा है लॉ ने। लॉ ने कहा है if at all there is any branch which is owned और controlled, which is owned controlled by a person resident in India, तो क्या दुबई का ब्रांच इज ओन्ड कंट्रोल? तो कहा कि देखो ओन्ड तो नहीं है बट कंट्रोल्ड तो है, तो हमें बिल्कुल ऐसा लगता है कि दुबई का ब्रांच जो है ना that is also a PRI. Generally answers, answer के अंदर आप prima facie it may be possible to hold a view ऐसा नहीं लिखते हैं, जनरली आप डायरेक्टली लिखते हैं दैट दुबई का branch will be a PRI since it is controlled by Pune का हेडक्वार्टर। तो ऐसा आप डायरेक्टली लिखते हैं। कुछ एक सजेस्टेड आंसर में ऐसा लिखा हुआ है, तो हमें कौन सा लिखना चाहिए आइडियली, हमें डायरेक्ट लिखना चाहिए, इट मे बी प्रिज्यूम वगैरह नहीं, you can directly write that since it is controlled by PRI, since it is controlled by PRI, the Dubai branch, the Dubai branch is also a PRI. Clear? I think कोई कंफ्यूजन की बात तो है ही नहीं। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 5। ये ठीक है, डायरेक्ट सी बात है, कुछ नहीं है। How will you determine whether a particular business unit like a factory or office is a person resident in India? कि कैसे डिटरमिन करोगे पीआरआई है? तुम लोगों को सबसे पहली बात समझो, कोई भी फैक्ट्री या कोई भी यूनिट है ना, फेमा ने पर्सन की डेफिनेशन में इनको एक सेपरेट पर्सन की आइडेंटिटी दी है। तो if there is any unit in India, if there is any unit in India, even if it is, even if it is unit India में है ना, पीआरआई कैसे चेक करेंगे, यूनिट इंडिया में है, अगर वो यूनिट इंडिया में है तो, तो वो पीआरआई होगा even if it is owned और कंट्रोल आउटसाइड इंडिया। अगर वो यूनिट इंडिया के बाहर है and if it is owned और control by a person resident in India, तो वो हो जाएगा पीआरआई। यूनिट्स को लेकर हमारे दो पॉइंट थे कि इंडिया में जो भी यूनिट्स है वो तो पीआरआई होंगे सही, चित भी मेरी, इंडिया के बाहर जो यूनिट्स है, लेकिन अगर वो owned और control by person resident inside India, PRI से होल्ड ओन्ड और कंट्रोल्ड है, तो उस केस में वो भी हमारा पीआरआई बन जाएगा। तो सेम चीज यहां पर लिखी है, section 2 of FEMA defines the term person resident in India, accordingly section 2 3, यही मैं आपको कह रहा हूं कि रिवीजन में ध्यान रखना, इतने ज्यादा क्वेश्चन जब पीआरआई पे आते हैं तो पीआरआई का तो पूरा सेक्शन दिमाग में चिपका होना चाहिए। All business units in India will be resident in India even though these units are owned or controlled by person resident outside India. Clear है? Similarly, all business units outside India, मतलब units in India will be PRI even if they are owned or controlled outside India. All business units outside India will be resident in India provided the business units are either owned or controlled by person resident in India. खत्म। कि अगर इंडिया के बाहर भी कोई यूनिट्स है, if they are owned or controlled by person resident in India, तो वो भी हमारे पीआरआई हो जाएंगे। It is necessary to determine the residential status of person who owns or control the business unit. Fair. ये सेक्शन 2 का फिफ्थ और फोर्थ पॉइंट कहता है, ये तो हम कल फोकस करने वाले हैं इस बात पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन, Yes, I want you to try. इसका आंसर भी मैं आपको लिखवाऊंगा। I want you to try, I want you to try. Focus करना बहुत केयरफुली। इसको लेके आरबीआई ने स्पेसिफिक बात बोली हुई है। देखो यार, अगर आप मेरे बताने के पहले करो, आप सोचो एग्जाम के क्वेश्चन आते हैं मस्ती में फोड़ दोगे तो बात खत्म होगी ना। So it's as easy as that. Yes people, give it a try, give it a try. Yes people, I guess आपने ट्राई किया होगा, याद आ रहा है। इसको लेकर अपन ने एक स्पेशल पॉइंट पढ़ा था। नॉर्मल रूल के हिसाब से तो कोई भी व्यक्ति अगर पिछले साल में 180 डेज से 180 डेज से ज्यादा इंडिया में नहीं रहा है तो वो पीआरआई के लिए एलिजिबल ही नहीं होता, उसको सीधा पीआरओआई में फेंक देते हैं। बट हमने स्पेशल पॉइंट में पढ़ा था कि अगर कोई व्यक्ति इंडिया में आ रहा है बिजनेस के लिए, वहां पे जानना एम्प्लॉयमेंट भी कवर्ड है। एग्जाम्पल नंबर 5 एंड एग्जाम्पल नंबर 6, आपके नोट्स के, आपके मॉड्यूल के एग्जाम्पल नंबर 5 एंड एग्जाम्पल नंबर 6, अगर कोई व्यक्ति इंडिया आ रहा है बिजनेस के लिए, business talks about example number 6 में बिजनेस की बात की है, एग्जांपल नंबर 5 में एम्प्लॉयमेंट की बात की है कि अगर वो इंडिया आ रहा है इसके लिए, तो जैसे ही वो इंडिया आता है, भले ही वो पिछले साल में 180 डेज के लिए इंडिया में नहीं रहा होगा, भले ही नहीं रहा होगा, लेकिन जैसे ही वो भारत में आता है उसको हम क्या मान लेते हैं, PRI, for the sake of convenience. Otherwise problem क्या होगी, एक व्यक्ति बिजनेस करने के लिए इंडिया में आया, ठीक है, अब उसको पीआरओआई मानोगे तो कोई भी सेल करेगा इंडिया में तो उसके ऊपर तो FEMA अप्लाई हो जाएगा ना बार बार। इसलिए कोई बिजनेस एम्प्लॉयमेंट के लिए इंडिया आता है तो इमीडिएटली उसको पीआरओआई, पीआरआई मान लिया जाता है, ठीक है। अब देखो क्या लिखा है, Mister Ram has resigned in India during the financial year 1999 2000 for less than 183 days. कि भैया वो इंडिया में 183 डेज से कम कर रखा है, समझना, more than 182 days is required under the act, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, 183 डेज से कम के लिए रहा है। He again came to India on first May, first May 2000 को वो इंडिया में आया for higher studies and business and stayed up to 15 July 2001, ठीक है। Under the Foreign Exchange Management Act, state if Mr. Ram can be considered PRI during the financial year 2000-2001 and is citizenship relevant. देखो ये तो मुझे पढ़ाने की जरूरत नहीं, citizenship is not relevant, ये क्लियरली बता चुका हूं मैं। Residential status is relevant. अब आता है क्या वो व्यक्ति पीआरआई होगा या नहीं होगा। मुझे बताओ जरूरी है क्या एक व्यक्ति पूरे ईयर के लिए पीआरआई या पीआरओआई हो, या फिर एज ऑन अ डेट्स भी चेंज हो सकता है ईयर के बीच में, एज ऑन अ डेट चेंज हो सकता है, बहुत क्लियरली पढ़ा है ये भी मैंने। अब समझो सिंपल भाषा में क्या है, वो जब इंडिया में आया फर्स्ट मई 2000, इसके पहले के लिए वो पीआरओआई था, इसके पहले पीआरओआई था बिकॉज वो इंडिया में रहा ही नहीं ना मोर देन 182 डेज, पीआरओआई था। जिस दिन वो इंडिया में आ गया for business, higher study and business, business के लिए आया है, हाँ, उसी दिन उसको इमीडिएटली, इमीडिएटली पीआरआई बना दिया जाता है, वो पीआरआई बन गया।
अप टू फिफ्टीन जुलाई। जब तक वो इंडिया में रहा वो पीआरआई बन के रहा, जैसे ही फिफ्टीन जुलाई हो गई वो वापस चला गया, वापस पीआरओआई बन जाएगा, वापस पीआरओआई बन जाएगा। तो तब तक के लिए वो पीआरआई रहेगा। I hope you are understanding. तो इन्होंने जो लिखा है वो नहीं, ये आपको आंसर पेन डाउन करना है। पहले मैं रीड कर रहा हूं answer. As per the definition of PRI, Mr. Ram cannot be considered. As per the definition of PRI, Mr. Ram cannot be considered as PRI as he did not reside for more than 180 days in preceding financial year. पिछले साल 180 days से ज्यादा रहा ही नहीं तो PRI हो ही नहीं सकता है। But RBI has expressly notified that if any person comes to India for business, business के लिए आया है या एम्प्लॉयमेंट के लिए आया है तो भी चलता है for business, he shall be immediately considered to be PRI for business convenience. के business convenience के लिए उसको immediately PRI माना जाएगा। रेफर एग्जाम्पल नंबर 6, आपके नोट्स, आपके मॉड्यूल के एग्जाम्पल नंबर 6 आप इसके लिए रेफर कर सकते हैं। इसको पेन डाउन करो, वहीं पे ऊपर का कट करके उसको पेन डाउन करो। I hope life is very easy. आज आसपास के लोगों को जो बोलता है फेमा डिफिकल्ट, उसको मिलना कि इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ, इधर आ, पीछे देखो, पीछे देखो। एक दो पेन डाउन करो फुल स्पीड में। मेरी हैंडराइटिंग बहुत सुंदर है तो कोई पूछेगा नहीं। एक्चुअली मेरी हैंडराइटिंग है बहुत अच्छी, ये मैं जानबूझ के गंदी हैंडराइटिंग लिखता हूं। हाँ हाँ बता रहा हूं क्यों, उसी के लिए तो बताया मैंने कहा। जानबूझ के मैं इसलिए लिखता हूं ताकि आप में से जिन बच्चों की हैंडराइटिंग अच्छी नहीं होगी ना, वो मोटिवेटेड फील करें कि जब ये आदमी इस हैंडराइटिंग के साथ में CA बन सकता है अच्छे से, राइट, तो हम लोग क्यों नहीं बन सकते। बहुत ही बढ़िया बात है। बस बस बस, मोटिवेशनल फैक्टर। तो जिन भी लोगों की हैंडराइटिंग मेरे जैसी सुंदर है वो लोग बिल्कुल डिमोटिवेट ना हो, प्रेजेंटेशन मस्ती से रखो और एग्जाम में फोड़ दोगे आप।
यस पीपल, चलिए आशा करता हूं कि आपने पेन डाउन किया है, ठीक है। इसके बाद के क्वेश्चन में आपको मेरी कोई जरूरत ही नहीं है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, बट इनका आंसर जरूर रीड करेंगे हम एक बार। सजेस्टेड आंसर क्या कहता है ये जरूर रीड करेंगे हम। बाकी क्वेश्चन आप डिस्कस कर चुका हूं मैं आपके साथ, आपको पता है क्वेश्चन एग्जाम्पल में था, ध्यान रखना है हमें एग्जाम में जो हम एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं, सॉरी नोट्स में हम जो एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं वो एग्जाम में उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी रहती है, तो एग्जाम्पल को काफी इंपॉर्टेंस देते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है ना। चलो पहले रीड कर लो अच्छे से, आपको अच्छे से आता है, इसका बस आंसर मुझे आपको रीड करवाना है, बाकी the question is something which you already know. चलिए, Alia is an air hostess, the British Airways. She flies for 12 days in a month and thereafter takes a break for 18 days. During the break, she is accommodated at, uh, at base, which is normally the city where the airways are headquartered. However, for security consideration, she was based on Mumbai. During the financial year, she was accommodated in Mumbai for more than 182 days. What would be her residential status under FEMA? कि FEMA के अंतर्गत उनका रेसिडेंशियल स्टेटस क्या रहेगा, वो 182 डेज से ज्यादा के लिए रहे। तो हमने पढ़ा था कि स्पेशल पॉइंट है भाई साहब, ये जो एयर होस्टेस हो गए या फिर जो भी आपके फ्लाइट अटेंडेंट्स हो गए, अगर वो इस अपने बेस रिसाइडिंग के कारण, बेस पे रुकने के कारण, they stayed at the base for more than 180 days in the preceding financial year, still they will be considered as PROI। ये हम पढ़ चुके हैं। बट इसके आंसर में उन्होंने स्टेइंग और रिसाइडिंग में डिफरेंस बताया। उन्होंने कहा कि ये ऐसी बात ऐसे कि सुनो, ये जो तुमने 2 करोड़ में खरीद लिया ये मकान तो है बट ये घर नहीं है, हाँ ये हाउस तो है, ये होम नहीं है। चलो इधर आके फोकस करो। तो उन्होंने क्या कहा कि आलिया, आप हमारे भारत में ठहरे तो थे बट आप यहां पर रहे नहीं थे। मतलब Alia has stayed in India but not reside in India. Point पे बात करता हूं। इनका क्या कहना है कि Alia has stayed in India but not resided in India. हाँ, स्टेइंग एंड रिसाइडिंग में डिफरेंस होता है, इस सजेस्टेड आंसर के हिसाब से है। तो इस सजेस्टेड आंसर के हिसाब से staying is different and residing is different. Staying मतलब Alia has merely stayed in India but not resided. तो जब भी ये एयर होस्टेस की बात आएगी तो हमें ध्यान रखना है कि हम ये कहेंगे that she has stayed for more than 180 days but she has not resided for more than 180 days.
Mister Alia stayed in India at Mumbai base for more than 182 days in the preceding financial year. The issue here is whether staying can be considered, considered residing. FEMA emphasizes residing. Stay is a physical attribute, whereas residing denotes permanency. Thus, while Miss Alia may have stayed in India for more than 182 days, it is doubtful whether she can be said to have resided in India for more than 182 days. आपका जो आपने खरीदा है वो मकान तो है, बट वो घर नहीं है। इधर आओ, ध्यान दो। तो क्या कहना कि mister this Miss Alia has stayed for 180 days, but is questionable, doubtful कि हम ये बोले she has resided. Further under section this, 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 she would have become resident only if she has come to or stayed in India for employment. अगर वो इंडिया में ईबीओ के लिए आती तो बात अलग था। It would be doubtful and debatable whether by staying in Mumbai base during the break, Miss Alia can be said to have come to stay in India for or not taking employment. Hence, Miss Alia would continue to be a non-resident. सुना मेरी बात को, हर वो क्वेश्चन जो मैं चाहूँगा आप बच्चे वापस एग्जाम के एक दिन पहले देखें, उसको मैं स्टार मार्क कराऊँगा। ठीक है सर, ऊपर वाले सारे क्वेश्चन आपके हिसाब से देखने की जरूरत नहीं है, अरे वो तो हमने नॉर्मली पढ़ा है, उससे बहुत इजीली हो रहा है ना, लेकिन हर वो क्वेश्चन जो हमें कुछ अलग लगता है उसको थोड़ा सा एक स्टार मार्क करना चाहिए आपको कि आप एग्जाम के एक दिन पहले इसे तो देख के जाओ एक बार। तो ये आंसर है, समझ में आ गया, बट हाँ एग्जाम के एक दिन पहले एक बार देख के जाना है कि हाँ स्टेइंग और रिसाइडिंग में क्या है कि अगर बाहर का कोई व्यक्ति यहाँ पे आता है, ये एग्जाम्पल में सुनो, एग्जाम में कोई और एग्जाम्पल नहीं लिया जाएगा, वो फ्लाइट अटेंडेंट का ही एग्जाम्पल होगा। Flight attendant, air hostess, pilot, बस इन्हीं लोगों का एग्जाम्पल होगा। तो ध्यान रखना है कि ये भले इंडिया में आ गए, अपने हेडक्वार्टर पे रहे, बट इनको रिसाइडिंग नहीं माना जा रहा है, and hence they are P R O I. Next is what, question number 8, बहुत ईजी है, ये भी हम पढ़ चुके हैं, आप खुद से कर लोगे। इसका आंसर पूरा कट कर देना है और वहाँ पे लिख देना है mister B will be P R I, refer example 5। Read करो, यू डोंट नीड मी। ये वही है कि कोई व्यक्ति अगर पिछले साल में 182 डेज से आ, कम इंडिया में रहा है, 182 डेज नहीं रहा है इंडिया में, लेकिन वो इंडिया में आया है फॉर एम्प्लॉयमेंट और बिजनेस, तो उसको इमीडिएटली पीआरआई मान लिया जाता है। ये हमारा मॉड्यूल का कहना है through example number 5 and example number 6। Example number 6 talks about business, example number 5 talks about employment. तो ऊपर एग्जाम्पल नंबर 6 का था, यहाँ 5 है। जस्ट रीड इट वंस, आप मस्ती से देख पाओगे, कोई बड़ी बात नहीं। वो I hope you're understanding, right? During the financial year 2010-11, Mr. Bhattacharya resided in India for a period of 180 days. 180 days के लिए रहे हैं and thereafter went abroad. ठीक है, तो 180 days से ज्यादा के लिए नहीं रहे। First April, Mr. 2011, Mr. B came back to India as an employee for business organization. It is not written, but it has to be understood in India. तो आप लिख दो कि अगर एग्जाम में इंडिया नहीं भी लिखा है तो आपको क्लियर ना कि ऐसा क्वेश्चन अगर कभी कॉपी पेस्ट आता है, इट इज प्रिज्यूम कि वापस इंडिया में आए हैं to get employment in India. Decide the residential status of Mr. Bhattacharya during the year 2010-11 under the provision of FEMA. क्या होगा रेसिडेंशियल स्टेटस? भैया जब वो बाहर गए थे 180 डेज से कम रहे पिछले फाइनेंशियल ईयर में, तो एज पर द रूल जो मैंने अभी पिछला आपको लिखवाया वही कि as per the provision Mister B, Mister B किस बारी there are the keys, no problem. Yeah. So as per the rule, as per the rule, PROI consider नहीं किया जाएगा. There's no doubt about it that as per the regular rule, he will not be considered as PRI. But, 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 but RBI has expressly said, RBI has expressly said that if at all a person has come to India for the purpose of business or for that matter even employment, immediately the residential status will be of PRI for convenience. तो यही का यही सेम रहेगा, बस रेफर करना एग्जांपल नंबर 5 को यहाँ पे। तो Mister B will be a PRI, refer example number 5। Okay okay okay, just pen down कर लो, पेन डाउन कर लो। मुझे लगता है कि आप बच्चों को थोड़ी भी परेशानी हो रही है, ये कट जरूर करते चलना है बिकॉज इन्होंने उस आरबीआई के नोटिफिकेशन एग्जाम्पल जो मॉड्यूल में ऐड हुए हैं उसके हिसाब से नहीं, उसके पहले के आंसर। चलिए परफेक्ट, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे कहीं भी कोई परेशानी की बात है। Another question you will try by yourself, जो मैंने रेड में लिखा है उसको इग्नोर करो, give it a try, give it a try. मुझे लगता है आपको मेरी जरूरत ही नहीं है। अरे आपको मैं, मैं जा रहा है, मैं जा रहा है, मैं जा रहा है, मैं जा चुका है। जी कौन कहता है कि फेमा डिफिकल्ट है? I am telling you ना, हो गए ऐसे कुछ 10% क्वेश्चंस आएंगे जो आपको थोड़े सरप्राइजिंग लगेंगे, बट अभी देखो ना 90% तो हाथ में है ना, तो कोई भी टॉपिक के 90% क्वेश्चंस बहुत ईजी हैं, बहुत ईजी हैं, तो उस टॉपिक को डिफिकल्ट कहना पाप है। चलिए आई गेस आपको समझ में आया कि हमारे किशोर साहब है, they have resided in India during the financial year 9-10 for less than 180 days. He came to India on 1st April for business, business, this is business, business के लिए आया है। He closed down his business on 30th April. तो 1st April को आया बिजनेस करने के लिए and 30th April 2011 13 मंथ्स के लिए इंडिया में बिजनेस किया and left India on 30th June, और फिर 30th जून को इंडिया छोड़ दिया। तो 1st अप्रैल से 30th जून तक इंडिया में रहा for the purpose of employment outside India. फिर उन्होंने इंडिया छोड़ा for employment outside India. Decide the residential status of Kishore for this this year. अरे भैया FEMA के अंदर रेसिडेंशियल स्टेटस ईयर वाइज नहीं होता है, डेट वाइज होता है, ईयर के बीच में भी चेंज हो सकता है। So from first April to thirty June, जब वो इंडिया में आ गए, जैसे कोई व्यक्ति भले ही वो पिछले साल में वन एटी डेज के लिए इंडिया में नहीं रहा हो, लेकिन वो इंडिया में बिजनेस के लिए आया है, immediately the person will be classified as PRI, immediately the person will be classified as PRI. तो वो भारत में आए तो फर्स्ट अप्रैल 2010 से लेकर थर्टी अप्रैल 2011 तक ये हो जाएंगे पीआरआई, और उसके बाद क्योंकि वो इंडिया के बाहर गए ईबीओ के लिए, तो वो क्या हो जाएंगे पीआरओआई। सुपर इजी, कट करते चलो। चलो ये हो गए सारे पीआरआई पीआरओआई के। सो इतने क्वेश्चन आते हैं जी हाँ, we are done with 9 questions, तो तकरीबन 47 क्वेश्चंस देखने हैं, मस्ती से देख लेंगे आप, ठीक है। नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 10, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस की अपेक्षा कम करनी चाहिए हमें CA Final लेवल पे, थोड़े से जो ऊपर के क्वेश्चन है ना, केस स्टडी क्वेश्चंस या ऐसे क्वेश्चंस की अपेक्षा ज्यादा करनी चाहिए, बिकॉज उसमें कैसे एक्चुअल नॉलेज टेस्ट होता है। ये तो क्या जो भी रट के गया वो आंसर कर लेगा ना। सो एक्चुअल नॉलेज वहां पे टेस्ट होता है कि भैया कितना डेप्थ में आप पढ़ कर आए। चलो, So explain the meaning of current account transaction and the right of a citizen to obtain foreign exchange management. Current account transaction की definition लिख दोगे आप कि current account transaction refers to transaction which is not a capital account transaction and which includes these four. खत्म हो गया current account transaction. And क्या एक सिटीजन का राइट है कि वो किस तरह से फॉरेन एक्सचेंज एक्वायर कर सकता है? तो यहां पर क्या है, कोई भी व्यक्ति फॉरेन एक्सचेंज एक्वायर कर सकता है through an authorised dealer within the limits given by government. खत्म, नॉर्मल सी बात है, ठीक है, कि कोई भी व्यक्ति एनी पर्सन में सेल और ड्रॉ फॉरेन एक्सचेंज टू और फ्रॉम एन ऑथराइज्ड पर्सन, सिर्फ ऑथराइज्ड पर्सन से कर सकते हैं। If such sale और draw is a current account transaction, current account transaction आप मस्ती से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रोवाइडेड सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो पब्लिक इंटरेस्ट में रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है, रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगा सकते हैं करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन के लिए भी। और अगर आपको मे सेल और ड्रॉ, अगर आपको कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन के लिए चाहिए तो भी आप कर सकते हो फ्रॉम एन ऑथराइज्ड पर्सन। तो सिंपल, एक सिटीजन क्या फॉरेन एक्सचेंज को ले सकता है? बिल्कुल ले सकता है फॉर करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन और capital account transaction within the limit set by RBI. Simple. तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, कोई परेशानी की बात नहीं है। हाँ, Mister Ramesh of Nagpur wants to travel to Nepal and for this purpose proposes to draw foreign exchange. पहली चीज ये। दूसरा इजी है, what are the purposes for which foreign exchange draw is not allowed for current account transaction. Current account में प्रोहिबिटेड कैटेगरी के जो छह पॉइंट है वो यहाँ पे हम लिख देंगे कि भैया वही सब लॉटरी का विनिंग, रेमिटेंसेस वगैरह नहीं कर सकते आप, कमीशन ऑन एक्सपोर्ट पे नहीं करने देंगे, दो पॉइंट्स के अंदर है कि एक तो आप जहां पे पूरा का पूरा एक्सपोर्ट का पैसा है वही जेवी सब्सिडरी आउटसाइड इंडिया में इन्वेस्ट कर रहे हो, दूसरा जो रुपी क्रेडिट स्कीम के अंदर आप कर रहे हो। उसके बाद में तीन पॉइंट और आ जाते हैं आपके कि कॉल बैक सर्विस के लिए नहीं देने देंगे, income held on funds held in non resident special rupees scheme accounts में नहीं इन्वेस्ट करने देंगे, and one more point, dividend by any company, इसके ऊपर डिविडेंड बैलेंसिंग एप्लीकेबल है। इन सबको अलाउड ही नहीं है ये सब पैसे बाहर भेजना, तो ये प्रोहिबिटेड कैटेगरी है। So this is straight. What are the purpose for which foreign exchange is not allowed for current account transaction? Straight answer है, कोई भी कर लेगा।
Ramesh of Nagpur wants to travel to Nepal and for this purpose propose to draw foreign exchange specify. ये क्या कह रहे हैं कि भैया अगर किसी व्यक्ति को नेपाल जाना है, अगर किसी व्यक्ति को नेपाल जाना है तो नेपाल जाने के लिए फॉरेन एक्सचेंज मिलेगा क्या? एकदम कंफर्टेबल, कोई बड़ी बात नहीं है। हम अगर ध्यान रखते हैं शेड्यूल वन, शेड्यूल वन क्या कहता है? शेड्यूल वन की बात कर रहे हैं current account transaction, current account transaction schedule one रुको एकदम सिंपल। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन में आते हैं। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर प्रोहिबिटेड नहीं, परमिसिबल के अंदर आते हैं। परमिसिबल के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट को छोड़ो, आरबीआई के अंदर any person who needs money to travel abroad other than Nepal and Bhutan, तो नेपाल और भूटान के लिए एक व्यक्ति ले सकता है, नेपाल और भूटान के लिए नहीं ले सकता। तो राइट नाउ नेपाल और भूटान के ऊपर आपके सिलेबस में बिल्कुल फोकस ही नहीं है कि नेपाल और भूटान के लिए क्या होगा। तो हम लिमिटेड इन्फॉर्मेशन से लिख दें कि नहीं, एज पर करंट अकाउंट का ट्रांजैक्शन नेपाल और भूटान के व्यक्ति पैसा नहीं ले सकता। आई टेल यू उसके अलग प्रोविजन से पूरे नेपाल और भूटान के लिए, बट हमारे सिलेबस में वो सब इंक्लूड नहीं किए गए हैं। क्लियर है? So Mister Ramesh Nagpur wants to travel to Nepal and for this purpose proposes to draw foreign exchange. So as per the permissible transaction under current account transaction, a person can withdraw, can take foreign exchange to travel abroad other than Nepal and Bhutan. तो नेपाल और भूटान को छोड़कर वो ले सकता है, नेपाल और भूटान के लिए वो नहीं ले सकता है under permissible transaction under current account transaction. Clear है? तो ये चीजें स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है। ओके, एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर नाइन का एक क्वेश्चन है, रुक जाओ, क्वेश्चन नंबर नाइन का एक क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। क्या कहना है यहाँ पे? Sir, so for quarter nine for 2010-11 he is PRI and for 2011 he is PROI. बिल्कुल आप ये डेट देखो ना, first April 2010 to thirtieth June 2011 he the person is PRI. Why? Because वो थर्टीएथ जून को गया ना, थर्टीएथ जून को वापस गया, थर्टीएथ जून तक वो व्यक्ति पीआरआई है और उसके बाद पोस्ट थर्टीएथ जून वो पीआरओआई है। तो अपन इसको क्वार्टर के केस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, मंथ्स के केस में भी कर सकते हैं मस्ती में। तो अगर अपन को ईयर के हिसाब से जानना ही चाहते हैं, जैसे कि अपन कहें 2010-11, तो 2010-11 के अंदर तो पूरा का पूरा व्यक्ति पीआरआई है। और 2011-12 की बात करें तो 11-12 में फर्स्ट अप्रैल मई जून फर्स्ट क्वार्टर में वो पीआरआई है, उसके बाद में पीआरओआई है। बिल्कुल सही है आपका जो कहना है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टैंडिंग। किसी भी एक व्यक्ति को फेमा के अंदर पूरे ईयर के लिए रेसिडेंशियल स्टेटस सेम होने की आवश्यकता नहीं है। As on a date residential status change हो सकता है। ये मैं आपको इनिशियल सेशंस में पढ़ा चुका हूं कि when it comes to FEMA, हमारे इनकम टैक्स में क्या होता है, पूरे ईयर के लिए एक व्यक्ति को पीआरआई होना पड़ेगा या फिर मतलब residential status applies for the entire year. For FEMA it does not work that way, it can be as on a particular date, right? So for 2011-12, for the first quarter he is going to be PRI and for further quarter is going to be PROI. आपका कहना है कि दो ऑप्शन दे रहे हैं, दूसरा कि for the entire 11-12 he will be PRI. No, for entire 11-12 he will not be considered as PRI. 11-12 के अंदर पहले तीन मंथ्स के लिए पीआरआई, उसके बाद में पीआरओआई। सो फेमा में residential status as on date change होता है, पूरे ईयर का सेम रेसिडेंशियल स्टेटस होने की कोई आवश्यकता नहीं है। क्लियर है बेटा जी? Perfect perfect perfect.
चलो बहुत ही बढ़िया। अब देखो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। Try this question yourself, try this question yourself. हमने स्पीड थोड़ी स्लो करी, थोड़ी स्पीड को बढ़ा देते हैं, बहुत ज्यादा आसान क्वेश्चन, कोई परेशानी की बात नहीं है। ट्राई दिस क्वेश्चन योरसेल्फ यार। वह रोको इसे कोई, मिस्टर सेन को रोको कोई। लॉटरी टिकट का रेमिटेंस करना चाहता है, उसका विनिंग का पैसा नहीं कर सकता, प्रोहिबिटेड ट्रांजैक्शन में आता है। तो प्रोहिबिटेड करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन में क्लियरली लिखा है कि लॉटरी विनिंग के पैसे को आप बाहर नहीं भेज सकते। Next, US dollar 1 lakh for sending a cultural troupe on a tour of USA. USA cultural tour के लिए जा रहे हो। कल्चरल टूर क्या होता है, आप जा रहे हो वहां पे मस्ती करो, जैसे कि हमारे यहाँ से कोई भी व्यक्ति जा रहा है यूएस के अंदर जाके एक सिंगिंग का पूरा चला, कैलाश खेर जा रहा है भाई, बहुत ज्यादा नाचेगा वो एकदम, सब कल्चरल टूर में आ जाता है। तो कोई भी व्यक्ति ऐसे जा रहे हैं बाहर जो ये सब चीजें करेंगे, मतलब डांस हो सकता है, सिंगिंग हो सकती है, इट कुड बी एनीथिंग, तो ये सब कल्चरल टूर में आता है। तो कोई व्यक्ति कल्चरल टूर के जाता जा सकता है कि हाँ कोई लिमिट है क्या कल्चरल टूर के लिए? हमने क्या पढ़ा है, व्यक्ति जा सकता है without any limit, you to just take approval of central government HRD, HRD का अप्रूवल लेके आप जा सकते हैं। बहुत अच्छा। तो पहले तो क्या कह दिया, प्रोहिबिटेड, एंड अगर आप कल्चरल टूर के लिए जा रहे हैं you to take permission of government of India, ministry of human resource department, ठीक है। तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, इस मिनिस्ट्री का अप्रूवल लेने के बाद आप जा सकते हो, सुपर ईजी। और जितना आपको लिमिट अलाउड होगा वो आप ऑथराइज पर्सन से विड्रॉ करोगे, ये भी ऑब्वियस सी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आप खुद से कर लोगे, मैं आपको देता हूं 30 सेकंड्स, फटाफट से try, then I tell you. फटाफट से देखो कैसे यार, मैं फटाफट से अगर मैं ही बता दूंगा ना तो आपको समझ में नहीं आएगा कि आपको याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो एक बार ट्राई करो, then I tell you. Yes people, सबसे पहला, X, a film star, wants to perform along with associates in New York on occasion of Diwali for Indians residing in New York. Foreign exchange draw to the extent of US dollar 20,000 is required for this purpose. एक व्यक्ति बाहर जा रहा है, ये सब कल्चरल टूर्स में आएगा, ये सब कल्चरल टूर्स में आता है, ठीक है ना। तो एक व्यक्ति बाहर जा रहा है और नाचेगा गाएगा दिवाली पे, तो क्या वो जा सकता है? जी हाँ, वही सेंट्रल गवर्नमेंट एचआरडी का अप्रूवल लेके जा सकता है।
Next, R wants to get his heart surgery done at UK. Up to what limit foreign exchange can be drawn by him and what are the approvals required? क्या पढ़ा है यहाँ पे, ध्यान से याद करो कि ये कहाँ कवर हो रहा है। पहले कोई व्यक्ति इलाज के लिए जाना चाह रहा है, current account transaction, current account transaction में सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं, आरबीआई के इंडिविजुअल के केस में। तो यहाँ पे क्या है कि two lakh fifty thousand dollar तक तो आप मस्ती से कर सकते हो अंडर लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम, और उसके अलावा अगर आप अपने हॉस्पिटल की प्रूफ दिखा देते हो तो उससे ज्यादा भी आप विड्रॉ कर सकते हो without the approval of RBI. तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक तो लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम में कोई भी विड्रॉ कर सकता है विदाउट अप्रूवल ऑफ आरबीआई। लेकिन आप यहाँ पे हॉस्पिटल के केस में अगर आप हॉस्पिटल का प्रूफ दिखा देते हो, राइट, तो इमिग्रेशन के केस में, हॉस्पिटल के केस में, और अगर आप स्टडी अब्रॉड जाना चाहते हो तो इनके केस में अगर आप प्रूफ दिखा देते हो कि आपको ज्यादा पैसा चाहिए तो विदाउट आरबीआई के अप्रूवल आप ज्यादा पैसा ले सकते हो। I hope you are able to remember. तो सेम कि भाई कोई अप्रूवल की रिक्वायरमेंट नहीं है अगर आप ये दो चीज कर लेते हो, अदरवाइज आरबीआई का अप्रूवल लगेगा। L wants to pursue a course in fashion design in Paris. The foreign exchange draw of US dollar 20,000 towards tuition fees, this, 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 and incidental stay expense. क्या वापस वही चीज कि two lakh fifty thousand dollar तक तो फ्रीली परमिटेड और आपकी सारी चीजें उसके अंदर ही बैठ रही है, तो आपको कोई अप्रूवल की आवश्यकता नहीं है। इन्होंने जो आंसर दिया उसमें पहली चीज में सही कह दिया, approval of government of India HRD. इन्होंने सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा, हम एचआरडी भी लिखेंगे। हाँ, सजेस्टेड आंसर में सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल के अंदर मैंने आपको पूरी मिनिस्ट्री भी बताई है ना, तो कभी-कभी सजेस्टेड आंसर सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिख देता है, that you to obtain central government approval. We will try that we will be writing the ministry as well, जैसे कि कल्चरल टूर्स के लिए एचआरडी है, एमओएसटी है, एमओएफ है कुछ केस में, एंड में ministry of information and broadcasting है। तो हमें ध्यान रखना है कि हम मिनिस्ट्री भी एग्जाम में लिखें, that will be quite impressive. कुछ सजेस्टेड आंसर में नहीं लिखा हुआ है। सेकंड, अगर कोई व्यक्ति बाहर जा रहा है मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए तो मस्ती में जा सकता है, कोई परेशानी की बात नहीं है। अगर डॉक्टर ने एस्टिमेट दे दिया है तो उससे ज्यादा भी ले सकता है, two lakh fifty thousand dollar से ज्यादा भी। फिर ये इन्होंने आंसर गलत दे रखा है वन लाख डॉलर का, आपको मस्ती से रहना है कि अब्रॉड के लिए अगर आप पढ़ने जा रहे हैं two lakh fifty thousand dollar तक कोई लिमिट नहीं है, आप मस्ती से ले सकते हैं अंडर लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम, और उससे ज्यादा भी लेना चाहते ले सकते हैं with the obtaining the approval of, without the approval if at all you have the estimate. But यहाँ पे तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के अंदर है तो परेशानी की कोई बात ही नहीं है। मुझे लग रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा आसान लग रहा होगा, फोर्टीन भी आपको बहुत आसान लगेगा, बट केयरफुली इतने सारे पॉइंट्स पढ़े ना और हमने इतनी बार रिवाइज किया तो you should be able to track it कि कहाँ पे पढ़ा है, तो वो थोड़ा सा ट्रिकी होता है, बट आई होप कि आप कर पा रहे हो। ये दो क्वेश्चन में ट्रैक करो कि दोनों कहाँ पढ़े थे, ट्रैक करो कि ये दोनों कहाँ पढ़े थे, पीछ देखो। I am obsessed with that kid, बहुत भारी बोलता है वो, पीछे तो देखो, पीछे देखो, अरे पीछे तो देखो, हमारे तो मामू है ही नहीं। इधर आओ, पढ़ाई पे ध्यान दो आप लोग, मैं इधर उधर की बातें कर सकता हूं, आप नहीं कर सकते।
वो क्या कह रहे हैं ये लोग कि एक व्यक्ति को पैसे चाहिए five thousand dollar for remittance towards hiring charges of transporters. याद आ रहा है कहां पे पढ़ा है? परमिसिबल ट्रांजैक्शन में जो रिस्ट्रिक्टेड आते हैं उसके अंदर, वहीं पे पढ़ा है हमने सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूवल के अंदर। Current account transaction, central government approval, यहाँ पे अप्रूवल लेना होगा मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग का, ठीक है। And two thousand dollar for payment related to call back service of telephone, not allowed, prohibited transaction में आता है, कॉल बैक सर्विस के लिए आप पैसे नहीं दे सकते, तो ये प्रोहिबिटेड है, ये आप दे सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग के अप्रूवल के साथ। बहुत अच्छी बात है। ये देखो ये कैसे लिख देते हैं कभी कभी, देखो सजेस्टेड आंसर के अंदर approval of central government is taken, but हम लोग नहीं, हम लोग लिखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ में मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग, पूरा मिनिस्ट्री लिखेंगे, क्वाइट इंप्रेसिव। ओके, वो एक और आंसर है जिसका यहाँ पे पूरा आपको कट करना है और मैंने आंसर आपको लिखा है मस्ती में। आप देखो आपका ओपिनियन क्या है, आफ्टर रेड वाला आंसर पेन डाउन भी कर लो, बहुत ईजी जाएगा अब आपको। Read the question first, form your opinion and then read this answer. पहले से मत रीड करना, first read the question, form your opinion, क्या आपका आंसर क्या है। इसलिए स्क्रीन से मत करो, आपके अगर हाथ में बुक है तो उससे करो, ठीक है, उससे करो। Read the question, form your opinion, and नहीं है हाथ में बुक तो फिर स्क्रीन से करो, बट पहले अपना ओपिनियन फॉर्म करो फिर आंसर देखना मेरा। डायरेक्टली मेरा आंसर देख लोगे तो मजा बिगड़ेगा, ठीक है ना। फॉर्म योर ओपिनियन क्वेश्चन को देख के। वो Yes, people. Now pen it down. I don't think I have to say a word also. Everything is super crystal clear. Easy लग रहा है? <laughs> कौन बोलता है जी, कौन बोलता है कि FEMA डिफिकल्ट है?
Yes we full speed में पेन डाउन कर लो यार, एंड आई होप आपका ओपिनियन सेम रहा है जो कि मेरा आंसर है। Yes people, I guess you all sorted. कुछ जनरल रूल आपको पता है कि 2,50,000 तक लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम काम करती है। ये कैसे काम करती है? मस्ती से। और हमारे कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर भी, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर भी जो परमिसिबल ट्रांजैक्शन है, रेस्ट्रिक्टेड जिसको हम कहते हैं पीआरआई, उनके लिए भी होता है। और हमारे करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन के अंदर भी सेंट्रल गवर्नमेंट की लिमिट नहीं, आरबीआई में जो इंडिविजुअल के लोग हैं उन सबको मिलता है, शन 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 वालों को नहीं, इन चारों, इन उन चारों को छोड़ के जो इंडिविजुअल की लिमिट है इन सबको 2,50,000 तक का मिलता है लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम के अंदर, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके पास रेसिडेंट फॉरेन करेंसी अकाउंट या एक्सचेंज अर्नर्स में है तो, तो आप मस्ती से करो, वो तो एकदम ओवर एंड अबव होता है, वो किसी लिमिट में कवर नहीं होता है, ठीक है। फिर तीन केसेस होते हैं कि अगर इमिग्रेशन कर रहे हो या आप पढ़ाई के लिए जा रहे हो स्टडिंग अब्रॉड, या फिर आप हॉस्पिटल खर्चे के लिए जा रहे हो, तो एस्टिमेट अगर आप आगे से ले लेते हो उस कंट्री से, उस कॉलेज से या उस हॉस्पिटल से, तो आपको उतना पैसा मिल जाएगा विदाउट आरबीआई अप्रूवल। आरएफसी ईएफसी से खर्च कर सकते हो विदाउट आरबीआई अप्रूवल। तो ये सब चीजें मस्ती में, ठीक है। चल next, Mr. G, an Indian national, desires to obtain foreign exchange on current account transaction for the following purpose. क्या पर्पस है? Payment of commission on export made towards equity investment and wholly owned subsidiary abroad. Remittance of hiring charges of transponders by TV channel. पहला वाला केस क्या है? प्रोहिबिटेड। दूसरा वाला क्या है? Ministry of Information and Broadcasting, right? Yes Agarwal साहब, आप उसको वही चीज वापस उसको आप उसको क्वार्टर टर्म्स में ले सकते हो। हम उसको डेट पे देते हैं, आप उसको क्वार्टर टर्म्स में चाहो तो क्वार्टर टर्म्स में ले सकते हो, ठीक है। आई होप योर अंडरस्टैंडिंग। मतलब आप बार बार ऐसा कह रहे हैं ना कि बस क्यों, जैसे कि आप ये डेट है तो अब आपका क्या कहना है, आप यहाँ पे कह रहे हो कि वो अप टिल फिफ्टींथ जुलाई, तो आप उसको वापस एग्जैक्टली मंथ्स में कन्वर्ट करना चाह रहे हो, तो आप उसको क्वार्टर वाइज मत जाओ ना। Why do you want to say कि वो फर्स्ट एंड सेकंड क्वार्टर के लिए नहीं, क्योंकि फिफ्टींथ जुलाई तक है। तो अगर फर्स्ट और सेकंड क्वार्टर आप बोलते हो तो सेकंड क्वार्टर कहां तक जाता है? अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर। वो जुलाई अगस्त सितंबर के लिए पूरे टाइम तक वो पीआरआई नहीं है ना, तो आप नहीं कह सकते ऐसा। यहाँ पे एक स्टूडेंट का कहना है कि हम ऐसा कह सकते हैं क्या his PRI for first and second quarter, ऐसा नहीं है, समझना अच्छे से। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, अप टिल 15 जुलाई 2009 वो व्यक्ति क्या रहेगा, वो रहेगा पीआरआई, उसके बाद में हो जाएगा पीआरओआई। अब अगर हम नेक्स्ट ईयर की बात करते हैं, अगर आप बात कर रहे हैं 2011-12 की, अगर आप बात करते हैं 2011-12 की, तो आप समझिए 15 जुलाई को वो चला गया स्विट्जरलैंड फॉर 2 इयर्स, तो वो जैसे ही स्विट्जरलैंड चला गया हायर स्टडीज के लिए 15 जुलाई, वो पूरा पीआरओआई ही हो जाएगा ना। याद आ रहा है special point, if a person is left India for higher studies he is PROI. तो 15 जुलाई के बाद कोई भी टाइम है उसके लिए वो पीआरओआई ही रहने वाला है। तो आप ये कह सकते हैं 2010-11 के लिए, 2010-11 के लिए पूरा पीआरओआई रहेगा, 2010-11 के लिए पूरा पीआरओआई रहेगा। I hope you clear. 2010-11 के अंदर पीआरआई बनने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है, क्योंकि उसके पहले ही 15 जुलाई को वो पढ़ाई करने के लिए जा चुका है। एक स्पेशल पॉइंट हमने पढ़ा था कि इफ एट ऑल, अरे आपको याद है ना पीआरओ के बाद में तीन ही तो स्पेशल पॉइंट पढ़ाए थे मैंने, कि एक तो बिजनेस वगैरह के लिए अगर वो इंडिया में आ गया तो इमीडिएटली पीआरआई, हायर स्टडीज के लिए अब्रॉड गया इमीडिएटली पीआरओ आए, और ये फ्लाइट अटेंडेंट वाला, तीन स्पेशल पॉइंट थे। तो तीन स्पेशल पॉइंट का ध्यान रखते हुए चलना है। और सारे आप देखो ना कि रेगुलर छोड़ के क्वेश्चन इन स्पेशल पॉइंट पे ही आते हैं ज्यादातर। दैट्स द ब्यूटी। और यहाँ पे भी चलो परफेक्ट वंडरफुल, यहाँ पे भी उन्होंने अप्रूवल ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट दे दिया, बट हम मिनिस्ट्री भी लिखेंगे, ministry of information and broadcasting, so that is the best thing. और वही रेसिडेंट फॉरेन करेंसी या फिर एक्सचेंज अर्नर्स है, तो ये तो ओवर एंड अबव है, इस पर कोई लिमिट नहीं होती है। नेक्स्ट ये स्टार मार्क क्वेश्चन कर लो। स्टार मार्क कोई डिफिकल्ट नहीं है, बट ठीक है, हमें पता होना चाहिए। ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि एग्जामिन करो under foreign exchange management whether payment of remuneration to foreign technician is a permissible transaction under the provision of act. मुझे बताओ, टेक्नीशियन को आप पेमेंट कर रहे हो, उसने कुछ सर्विसेज दी, whether this is current account transaction, capital account transaction. Current account transaction, capital की असेट लायबिलिटी तो बात ही नहीं आती, उसने हमारा काम किया, हमने उसको सर्विस दी, ठीक है। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन में प्रोहिबिटेड में कवर है क्या? नहीं। परमिसिबल में जो रेस्ट्रिक्टेड वाले थे उसमें कहीं कवर आ रहा है क्या? नहीं यार, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी नहीं है, आरबीआई में नहीं, भी नहीं है, और शन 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 वालों में भी नहीं है। फिर मतलब ये अदर है। तो हमने क्या पढ़ा है करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन में? All other transactions are freely permissible, all other transactions are freely permissible. होता क्या है, ये वही बात है कि एग्जाम के एमसीक्यू में हमें नन ऑफ द अबव पे टिक करने में बड़ा डर लगता है कि यार ये कैसे नन ऑफ द अबव कैसे आंसर हो सकता है। वैसे ही है कि यार ये कहीं पे भी कवर्ड नहीं है, क्या करो। सो करंट अकाउंट में ध्यान रखना है, any transaction which you see which is not covered under prohibited और even under the restricted items, that is freely permissible. तो दैट इज वाई इसको स्टार मार्क किया है, बहुत आसान। कि इसमें क्या लिखा है कि भाई साहब it's a current account transaction and ये कहीं पे भी कवर्ड नहीं है, so then basically all current account transaction are free unless specifically restricted by central government, and this transaction is nowhere restricted and hence it is freely permitted. Clear है? तो ये ध्यान रखना है। Hiring of foreign nation as nation, nations as technicians are permissible without restriction. There is no ceiling on salary which can be paid as per contract. Their salary can be remitted abroad after tax deducting at source. ठीक है, तो ये स्टार मार्क क्यों क्या है? क्योंकि आप एग्जाम में अगर एकदम से कोई नया पॉइंट दिखाते हो आप डर जाओगे। तो ध्यान रखना है सिंपल कि any transaction which is not covered in the prohibited category और restricted permissible category for current account transaction, all other transactions are freely permissible. फिर आते हैं हम लोग 18 के ऊपर, ये भी आप मस्ती से कर लोगे, बताओ मेरे को।
बहुत आसान है, फटाफट से देखो, मुझे बताओ, एक ओपिनियन फॉर्म करो आपका, पहले आपका एक ओपिनियन फॉर्म करो कि फर्स्ट केस में ऐसा होगा, सेकंड केस में ऐसा होगा, थर्ड केस में ऐसा होगा। फॉर्म योर ओपिनियन फटाफट। I hope you all sorted. क्या लिखा है यहाँ पे? आप पेमेंट करना चाहते हैं US dollar ten thousand as commission on export from rupee, not allowed. Prohibited में पड़ा है कि कोई भी आप रुपी स्टेट क्रेडिट रूट से अगर एक्सपोर्ट करते हो उस पर कमीशन नहीं दे सकते। इसके एक्सेप्शन है tea and, uh, tobacco, ten percent of invoice वाली दे सकते हो, बट वो यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है। Thirty thousand dollar for a business trip to UK, इसके लिए पैसे चाहिए, ठीक है ना। ये कहां पर आता है? करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन के आरबीआई के इंडिविजुअल के लिस्ट में कि two lakh fifty thousand dollar तक सब लोग ले सकते हैं, बाहर घूमने फिरो, खूब घूमो फिरो, बहुत बढ़िया। Next, remittance of US dollar 2 lakh for payment as prize money to winning team in a hockey tournament to be held in Australia. ये आप दे सकते हो। यहाँ पे अगर आपको international, national, state level sport association तो आप पे लिमिट नहीं आती है। अरे नहीं आप नहीं हो क्या, ओके तो 1 लाख तक कर रहे हो, कितना कर रहे हो, नहीं यार 1 लाख डॉलर से ज्यादा कर रहे हो, 1 लाख डॉलर की लिमिट थी याद आ रहा है, 1 लाख डॉलर से ज्यादा कर रहे हैं, नहीं यार फिर तो आपको अप्रूवल लेना होगा, फिर आपको अप्रूवल लेना होगा, अप्रूवल लेने के बाद ही आप कर पाएंगे। I hope you are able to remember, ठीक है। तो पेमेंट ऑफ कमीशन प्रोहिबिटेड है। उसके बाद में it is freely permissible up to two lakh, two lakh fifty thousand, इसको कट कर दो, जो लिखा हुआ है उसको कट करो, उसकी जगह लिखो freely permissible up to two lakh fifty thousand, freely permissible up to two lakh fifty thousand, ठीक है। एंड लास्ट वाले में क्या आता है कि अरे यार 1 लाख तक तो अलाउड था, लेकिन 1 लाख से ज्यादा कर रहे हो तो आपको एचआरडी का अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो 1 लाख डॉलर से ज्यादा है तो you have to take approval of HRD. Super easy I guess. वो आप एग्जाम में आएगा फोड़ दोगे सीधा। Are you understanding? Are you understanding? Yeah, that's the spirit.
Freely permissible up to 2,50,000। चलिए, और एक हर एक पॉइंट के नीचे लिख सकते हो, हर एक क्वेश्चन के नीचे कि जो भी आपको अप्रूव्ड है वो आपको ऑथराइज पर्सन से ही लेना है, ऑब्वियस सी बात है। चलिए एक सीधा सा क्वेश्चन है। Mister Gopal, a sign artist in India, proposes to organize a cultural program at Dubai and requires to draw foreign exchange for US dollar 1 lakh for this purpose. Cultural program Dubai में जाके करना चाह रहा है तो उसके लिए एक लाख डॉलर चाहिए, ले सकता है क्या? यस, कल्चरल टूर्स के लिए कितना अलाउड है भैया जी? कल्चरल टूर्स के लिए कोई लिमिट नहीं है, आप एचआरडी के अप्रूवल से कितना भी ले सकते हो। बहुत अच्छी बात है। तो इतना सा है कि आपको government of India ministry of HRD के अप्रूवल से लेना है एंड 1 लाख डॉलर तो आप रिप्लाई और विड्रॉ कर सकते हो, कोई लिमिट ही नहीं है इसके ऊपर। Wonderful. Mister Rohan, an Indian resident individual, desires to obtain foreign currency for the following purpose. अब बहुत इजी यार, है ना, फटाफट से करते हैं। One lakh fifty thousand dollar for studies abroad on the basis of estimate given by foreign university. अरे एस्टिमेट नहीं भी देते तो ढाई लाख डॉलर तक तो अलाउड ही है ना, और एस्टिमेट दिया तो और, और अच्छी बात है, तो ये अलाउड है, परमिसिबल है। गिफ्ट रेमिटेंस अमाउंटिंग टू 10,000, बिल्कुल दे सकते हो गिफ्ट रेमिटेंस भी, गिफ्ट रेमिटेंस भी अलाउड है, बहुत अच्छी बात है। तो ये सेम चीज कि भाई ढाई लाख डॉलर तक तो आप ले ही सकते हो without any permission from RBI, और अगर इससे ज्यादा भी चाहिए तो ले सकते हो without any permission from RBI, लेकिन ढाई लाख डॉलर तक तो आप मस्ती से लो, कोई परेशानी नहीं है। गिफ्ट रेमिटेंस पे कर रहे हो, गिफ्ट रेमिटेंस भी आप ढाई लाख डॉलर तक कर सकते हो without any permission from RBI, तो टेन थाउजेंड डॉलर तो आप कर ही सकते हो। ये सब कहां पर आ रहा है? कैपिटल करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन का आरबीआई वाले लिस्ट में। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन में परमिसिबल में दो थे ना, रिस्ट्रिक्टेड में दो थे, सेंट्रल गवर्नमेंट और आरबीआई। आरबीआई में इंडिविजुअल और शन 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 वाले चार, तो इंडिविजुअल की लिस्ट ही चल रही है, सबसे ज्यादा क्वेश्चंस वहीं से। फिर आता है ये, यस, ये एक शन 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 पे क्वेश्चन आया। शन शन पे पहला क्वेश्चन आया डोनेशन। हमने क्या पॉइंट पढ़ा हुआ है कि कोई भी एंटिटी डोनेट कर सकती है कितना, up to one percent, up to one percent of the foreign exchange earning of preceding, preceding certain years, कितना, 3 फाइनेंशियल इयर्स, और US dollar 50 lakh whichever is less. ठीक है, ये आप कहां कर सकते हो, तो आप, अ, एक पता अलग ही पॉइंट दिया हुआ है, चेयर के लिए कर सकते हो, तो वही पॉइंट पे इन्होंने क्वेश्चन भी पूछा, बहुत अच्छी बात है कि This limited a billion dollar Indian company wishes to create a chair in a reputed university in the US. This chair is for Department of Computer Science. The company wishes to obtain your advice in regard to the following reference. Is such chair creation permissible? Yes, donation allowed है. What is the maximum amount that can be donated? 1% of the foreign exchange earning of preceding 3 years or 50 lakh dollar, whichever is less. Any formalities to be complied. If you are donating mac more than this limit, then you'll have to obtain approval of RBI. Otherwise, you can, uh, obtain the money from any authorized dealer and donate the amount. बहुत ही आसान, यही जो आपने पढ़ा हुआ है। 1% of foreign exchange earning during the preceding 3 financial year, US dollar 50 lakh, whichever is less, बिल्कुल ठीक है, ये आप कर सकते हैं। और इससे ज़्यादा कर सकते हैं, करना चाहते हैं आप तो आप कर सकते हैं विदाउट, uh, इससे ज़्यादा करना चाहते हैं आप तो आप करेंगे with the approval of RBI, और अगर इसके अंदर करें तो अप्रूवल ऑफ आरबीआई की जरूरत ही नहीं है, कंफर्टेबल। ठीक है, तो चेयर करना अलाउड है। 1% ऑफ वही चीज़ वापस आप कर सकते हैं without the approval of RBI. अगर आप it exceeds the limit 1% और 50 लाख डॉलर which ever इसकी लिमिट एक्सीड होती है, then you need prior approval of RBI. बहुत ज़्यादा आसान।
ठीक है, ये देख लेते हैं इजी, वापस इजी क्वेश्चन है। Mister T Raghava has secured admission in reputed and recognised university in Germany for studies of higher and technical education outside India. After 11 Germany he has gone ill and wants medical treatment. ठीक है, बाहर गया पढ़ाई करने के लिए, अब वहाँ पे बीमार हो गया। अब सुनो, अब आपके दिमाग में क्या प्रॉब्लम है, आपने एफसीआरए में एक प्रोविजन पढ़ा था कि हम बाहर गए और हम बीमार हो गए, तो आपके दिमाग में वो प्रोविजन हिट करता है, गधों FEMA चल रहा है। ठीक है, ध्यान रखना। और एनीवेज क्वेश्चन आपको एंड में देगा कि कौन से चैप्टर से क्वेश्चन है। इकोनॉमिक लॉ में ये अच्छा है, कंपनीज एक्ट में नहीं होता, सारे क्वेश्चन कंपनीज एक्ट में। इकोनॉमिक लॉ में आपको दिया जाता है कौन से एक्ट के हिसाब से आंसर करना। तो ये एफसीआरए को यहाँ पे कंफ्यूज मत करना। वो अलग था कि हम बाहर गए, बीमार हो गए, तो हम बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवल के एक बार वहां से हॉस्पिटैलिटी ले सकते हैं और बाद में उनको बता देंगे। ये नहीं, ये FEMA का क्वेश्चन है। ठीक है, तो एक व्यक्ति बाहर गया था पढ़ाई करने के लिए और वहां पे वो बीमार हो गया। He wants medical treatment facility in a reputed German hospital. ठीक है, He desires to apply to Government of India for availing the additional remittances beyond the limit approved for foreign exchange facility. ये जो लिमिट अप्रूव्ड है उससे ज़्यादा मुझे पैसे चाहिए। He has already enjoyed the permitted facility of foreign exchange for studies abroad. जो परमिटेड फैसिलिटी ढाई लाख डॉलर है ना, ढाई लाख डॉलर पर पर्सन पर एनम है, मैंने बताया था ये सारे पर्पसेस मिला के, ये नहीं कि ढाई लाख डॉलर पढ़ाई के लिए हो गए, अब ढाई लाख डॉलर इलाज हमारे हॉस्पिटल के लिए भी दे दो, no, two lakh fifty thousand for all the purposes per person per year, ऐसा होता है। तो मैंने वो जो लिमिट है वो मैंने मेरी पढ़ाई के लिए खर्च कर दी है, तो अब मुझे और पैसा चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ? Decide as per FEMA. As an individual, to what extent Mister T may avail foreign exchange facility for higher and technical study in Germany? कितना ले सकता है? Two lakh fifty thousand dollar ले ही सकता है, और उसके अलावा अगर वो एस्टिमेट दिखा देता है वो उससे भी ज़्यादा ले सकता है। अब आपने एक लाइन पढ़ी होगी कि ये एस्टिमेट जो वो लेता है वो two lakh fifty thousand dollar से डिडक्ट होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, मान लीजिए एस्टिमेट मिल गया थ्री लाख डॉलर का, मैंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से थ्री लाख डॉलर ले लिया, ठीक है। अब ये मत सोचना कि ये तो मैंने एस्टिमेट बेस पे लिए, मेरे two lakh fifty thousand dollar की लिमिट वैसी की वैसी इंटैक्ट है, अब मैं बाहर घूमने के लिए और two lakh fifty thousand dollar दे सकता हूँ। नहीं, आपने थ्री लाख का एस्टिमेट लिया है तो that exhaust your two lakh fifty thousand dollar, वो शून्य हो चुकी है, पूरी लिमिट ले चुके हो आप, और अब आपने थ्री लाख डॉलर का तो ले लिया, तो इसमें टू लाख फिफ्टी थाउजेंड पूरा एग्जॉस्ट हो गया है और फिफ्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा के लिए आपने अप्रूवल ले लिया, ठीक है। अब अगर आपको किसी भी चीज़ के लिए पैसा चाहिए तो अप्रूवल लेना पड़ेगा। I hope you understanding. तो पहली चीज तो उन्होंने पूछा कि as an individual to what extent he can avail foreign exchange facility for higher and technical study, तो वही two lakh fifty thousand dollar, और if there is an estimate उसके बेस पे वो ज्यादा भी ले सकता है without RBI approval. Can Mister T avail the facility of additional remittance in foreign exchange beyond the limit for the medical treatment? क्या वो ले सकता है? जी हाँ, बिल्कुल ले सकता है। अगर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की कोई लिमिट बची है तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड तक तो वो ले ही सकता है, और उससे ज्यादा है तो यहां पे भी तो वो हॉस्पिटल का एस्टिमेट दिखा के एक्सपेंडिचर ले सकता है। तीन केसेस के अंदर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड ज्यादा आप ले सकते हो, इमिग्रेशन, हॉस्पिटल, स्टडीज अब्रॉड, तो इस केस में आप ले सकते हो। तो यहाँ पे बस आपको एस्टिमेट दिखाना होता है। तो वही कि भैया two lakh fifty thousand dollar तक तो कर सकते हो विदाउट एनी अप्रूवल, और मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए क्या है, अगर two lakh fifty thousand dollar तक तो आप कर ही सकते हो, उससे ज़्यादा करना है तो आपको एस्टिमेट बेसिस पे करना होगा। आई बी अंडरस्टैंडिंग, क्लियर है? उससे ज़्यादा करोगे तो एस्टिमेट बेसिस पे करो तो ठीक है, अदरवाइज टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर आरबीआई का अप्रूवल आता है। एस्टिमेट बेसिस पे कर रहे हो तो आपको आरबीआई के अप्रूवल की जरूरत नहीं है। I think these are very easy.
इसके बाद में आते हैं कैपिटल अकाउंट। सर अभी तो करंट ही चल रहे थे, मैं आपको क्या कह रहा हूँ, FEMA is all about this. FEMA में मोस्टली एग्जाम में क्वेश्चन इसी पे आएगा, पीआरआई, पीआरओआई, कैपिटल करंट, मतलब I am telling you 75% chance है कि इसी पे क्वेश्चन है इतना सा, जो कि आपका सेट है पूरा। आगे बढ़ते हैं, बहुत आसान है। चलो question number 23, explain the meaning of capital account transaction under FEMA and its categories and also examine whether the following transaction are permissible or not. तो कैपिटल अकाउंट की आप डेफिनेशन दे दोगे बहुत आसानी से, फिर आप इधर उधर की बातें भी कर लोगे कि अब हमारा सवाल क्या है, ये चार चीजें अलाउड हैं या पांच चीजें अलाउड हैं या नहीं, बताओ। पहला, investment by person resident in India in foreign securities, क्या एक व्यक्ति इंडिया के बाहर फॉरेन सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। शेड्यूल 1 में दिया, बिकॉज पीआरआई का शेड्यूल कौन सा है, 1 है। Schedule 1 of foreign exchange management, permissible capital account transaction. Wonderful. Foreign currency loan raise in India and abroad by person resident in India, कि क्या बाहर से लोन ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, ये भी अलाउड लिमिट में था। Further export import and holding of currency, बिल्कुल अलाउड है, ये भी अलाउड लिमिट। अरे वही मैं आपको आपको पॉइंट्स रटने नहीं थे, वो पॉइंट्स अगर आपने अच्छे से पढ़े भी हैं मेरे साथ में तो आपको याद आ जाता है हाँ वहां पे था, तो ये सब अलाउड है। Investment in Nidhi company allowed है क्या? हाँ, तीन अलाउड चीज में एकदम से आपने फंसा दिया एक प्रोहिबिटेड। हाँ हाँ हम पढ़कर आए, निधि में अलाउड नहीं है, निधि चिट फंड ये सब अलाउड नहीं है। फर्दर टीडीआर भी अलाउड नहीं है। तो निधि, चिट फंड, ये आपका फार्म बोलो, आपका रियल एस्टेट बोलो, प्लांटेशन बोलो, एग्रीकल्चर बोलो, आपका टीडीआर बोलो, ये सब अलाउड नहीं होता। तो आपने इन्होंने क्या तीन परमिसिबल का फंसा दिया एक कि भैया ये प्रोहिबिटेड भी डाल दो, नहीं ये अलाउड नहीं। तो I guess it's a very easy question. Capital account transaction, उसकी तीनों कैटेगरीज हैं और उसके बाद में कौन से परमिसिबल है नहीं, तो उन्होंने बोला कि 1, 2 और 3 परमिसिबल है, 4 और 5 आर प्रोहिबिटेड। Super easy, right? चलिए यार हिम्मत बना के रखेंगे। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहे हैं? Examine with reference to the provision of Foreign Exchange Management Act whether these are restrictions, where there are any restrictions the following transaction. 1 2 3, इन तीनों पे कहीं कोई रिस्ट्रिक्शन है क्या? फोकस करना चाहिए, क्या कह रहे हैं? पहला, आप अमोर्टाइजेशन ऑफ लोन के लिए पैसा ले रहे हो, ये तो फ्रीली परमिसिबल में आता है। दूसरा, a person who is a resident of USA for several years is planning to return to India permanently. कोई बाहर रहा है बहुत साल, अब इंडिया में आ रहा है permanently, can he continue to hold the investment made by him in the securities issued by companies in USA? क्या वो बाहर के इन्वेस्टमेंट्स को कंटिन्यू कर सकता है? यस, पढ़ा है हमने, कोई व्यक्ति बाहर रहा है, बाहर पैसे कमाए और वो वहां के इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू कर सकता है, वो आपस में ट्रांसफर भी कर सकता है। वही सेम हमने वाइस वर्सा ही पढ़ा है, कोई इंडिया में रहा है, यहां पे पैसे कमाए, फिर इंडिया के बाहर जा रहा है, तो इंडिया में वो अपने होल्ड कर सकता है। A person resident outside India proposes to invest in the shares of Indian company engaged in plantation activity. हाँ, बाहर का व्यक्ति इंडिया में इन्वेस्ट कर सकता है बट प्लांटेशन वगैरह में इन्वेस्ट नहीं कर सकता है। तो ये एक प्रोहिबिटेड आ गया, बाकी दोनों अलाउड आ गए। Amortization of loan permissible without any restriction, continue to hold the foreign security, बाहर कमाया था रख सकते हो, और ये लास्ट वाला क्या है, प्लांटेशन वाला प्रोहिबिटेड। I will all sorted, मुझे लगता नहीं कि आपको कुछ भी ट्रबल फील हो रहा होगा।
चलो नेक्स्ट क्या है, Mrs Chandra, a resident outside India, is likely to inherit from a father some immovable property in India. कि एक व्यक्ति इंडिया के बाहर है, उनके पिताजी इंडिया में, उनकी प्रॉपर्टी थी, she is going to inherit it, तो कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। Are there any restriction on the provision of Foreign Exchange Management Act in acquiring or holding such property? State whether Mrs. Chandra can sell the property and repatriate outside India the sale proceeds. अब ये repatriate outside India वाला पार्ट है जो हमारे लिए नया है, जो हमें ध्यान से देखना है। नया मतलब पढ़ा तो है बट इतना फ्रीक्वेंटली आस्क में नहीं आता है, ठीक है। सबसे पहली चीज क्या आ जाएगा? सबसे पहली चीज तो क्या व्यक्ति होल्ड कर सकता है? बिल्कुल बाहर का व्यक्ति होल्ड वगैरह कर सकता है जो उसको इनहेरिटेंस में मिला है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है दैट मिसेस बत्रा, मिसेस बत्रा नहीं, मिसेस चंद्रा वो, वो असेट को ले सकते हैं जो उनको इनहेरिटेंस में मिल रहा है, ठीक है। अब सवाल कहां पर आ रहा है, Can she hold such property? Yes, she can hold such property. She can get such property in inheritance allowed. She can hold as well. Now the question here is, can she sell? सुनना. According to the problem, Mr. Chandra, resident outside India may continue to hold this कर सब करते हैं, बहुत अच्छी बात है। Now repatriation. A person referred in subsection 5 of section 6 or his successor shall not, except with the prior permission of RBI, repatriate outside India the sale proceed of any immovable property. बेच सकते हैं लेकिन only after approval of RBI. तो ये भी एक क्वेश्चन है जो मैं चाहूंगा कि आप स्टार मार्क कर लो। इजी है वैसे तो आई नो, बट हाँ कि इमूवेबल प्रॉपर्टी अक्वायर कर सकते हैं, अक्वायर तो कर ही सकते हैं, साथ में इनहेरिटेंस में मिल सकते हैं, ठीक है, उसको बेच सकते हैं, हाँ बेच के आप पैसा भी ले जा सकते हो बाहर after obtaining approval from RBI. Next, Mr. V, a person of Indian origin and resident of USA, desires to acquire two immovable property in India comprising of a residential flat in Mumbai. ले सकता है, हाँ अलाउड है ना, इंडिया के बाहर के व्यक्ति इंडिया में इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज कर सकता है। पढ़ा है कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन शेड्यूल 2 में पीआरओआई, इमूवेबल प्रॉपर्टी परचेज कर सकता है। And a farm house on the outskirt of Mumbai. हाँ बोला ना, प्लांटेशन एग्रीकल्चर फार्म हाउस में आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते, बाकी बाहर का व्यक्ति इंडिया में इन्वेस्ट कर सकता है। A person of Indian origin resident outside India may acquire immovable property in India other than agriculture, plantation of farmhouse. ये अलाउड नहीं है, तो इनको छोड़ के वो कर सकता है। तो यहां पे नहीं कर सकते, इनको छोड़ के कर सकता है। तो हमारे केस में क्या होगा, कंक्लूजन में देखना कि फर्स्ट रेसिडेंशियल फ्लैट एक्वायर कर सकता है, लेकिन आउटस्कर्ट एंड फार्म हाउस एक्वायर नहीं कर सकता है। और जब भी वो करेगा नॉर्मल बैंकिंग चैनल से करेगा या फिर उसका नॉन रेसिडेंट अकाउंट में कुछ पैसा है तो उससे करेगा, ये बात तय है। फिर ये सभी पढ़ा हुआ है, no payment of purchase price for acquisition immovable property shall be made either through traveller cheque और करेंसी नोट, इन सबसे आप नहीं कर सकते हो, ठीक है। Not a difficult question, simple सा था, ध्यान रखना बाहर का व्यक्ति इंडिया में खरीद सकता है, बिल्कुल खरीद सकता है। अरे क्लियरली लिखा है ना कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन में क्लियरली लिखा है कि PROI can acquire immovable property in India, तो ऊपर ही पड़ा था इमूवेबल प्रॉपर्टी अक्वायर कर सकता है, गारंटी दे सकता है, ये दो पॉइंट शेड्यूल 2 के। लेकिन ध्यान रखना कि क्या वो फार्म हाउस अक्वायर कर सकता है? नहीं, प्लांटेशन एग्रीकल्चर इन जगह पे वो इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता बाहर वाला व्यक्ति। Whoa, next is what? In terms of provision of FEMA, Mr. Sam is a person of Indian origin resident outside India. He wants to acquire some immovable property in India, net not being agriculture, plantation, farmhouse. Agriculture, plantation, farm को छोड़ के कुछ और acquire करना चाहता है, कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है।
Referring to the provision of FEMA, state the permitted source, means and restriction imposed in this regard. अब यहाँ पे पूरा एक डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया कि बताओ वो कहाँ से कर सकता है, कौन से सोर्स से करेगा, कौन से मीन से करेगा और क्या रेस्ट्रिक्शन उसके ऊपर आते हैं। तो सिंपल इन तीनों को छोड़ के कर सकता है। पैसा जो भी आएगा नॉर्मल बैंकिंग चैनल से आना चाहिए आपका, और ये सारे रेस्ट्रिक्शन है यहाँ पे डायरेक्ट क्वेश्चन वापस, ठीक है। तो सोर्स क्या वही नॉर्मल बैंकिंग चैनल से होना चाहिए या फिर नॉन रेसिडेंट अकाउंट में होना चाहिए। रेस्ट्रिक्शन क्या डाला है उन्होंने कि ये जो ट्रैवलर्स चेक या करेंसी नोट है फॉरेन कंट्री के, उसके अंदर वो अक्वायर नहीं कर सकता, it has to route through banking channels या फिर आपका foreign currency account. Acquisition form of gift आप कर सकते हो, कोई परेशानी की बात नहीं है। एक्विजिशन फॉर्म ऑफ इनहेरिटेंस भी आप कर सकते हो। आपको a person resident outside India can get a gift of immovable property in India, a person resident outside India can get in inheritance a immovable property in India. Straight question. तो ये भी एक ऐसा पार्ट है जिसपे एग्जाम में क्वेश्चन आता है, तो रिवीजन के टाइम पे ध्यान देना है। हाँ, ये क्वेश्चन ही कट आउट कर देना है पूरा, अब करंट प्रोविजन के हिसाब से एप्लीकेबल ही नहीं होता। चलो एक्सपोर्ट पे क्वेश्चन आ रहा है आपके समक्ष, क्वेश्चन नंबर 29। अब क्वेश्चन देखो, अब जो सारे क्वेश्चन थे अभी तक वो सारे केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन थे, अब थोड़े डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे तो लाइफ थोड़ी सी आसान। डायरेक्ट क्वेश्चन में क्या, अगर आपने पढ़ा है तो आप आंसर कर पाओगे एज इजी एज दैट। तो पढ़ा तो सभी है ना, बस रिवीजन करना है। Indian Software Limited seeks to export software to its client in Indonesia in this regard, कि बाहर एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, ठीक है। Explain the procedure to be adopted for export of software under the Foreign Exchange Management Act and also state the period within which export value is to be realized. पूरा प्रोसीजर बता दो कि सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट को तो सॉफ्ट टैक्स भरना है, 3 कॉपी में देंगे, फिर हमें हमारे इस जो हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मिनिस्ट्री है उसके डेजिग्नेटेड ऑफिशियल को देंगे, एक कॉपी हमें देगा, एक कॉपी आगे देगा, ये सब चीजें होगी, फिर हम वो कॉपी ऑथराइज डीलर को देंगे और पैसा आएगा। पैसा कितना टाइम आएगा? 9 मंथ्स में आएगा, 9 मंथ्स में आएगा। Explain the position in case of delay in receipt of payment from the client, कि अगर डिले हुआ तो क्या होगा। सिंपल सी बात है, तो पूरा प्रोसीजर वही भाई साहब, फुल एक्सपोर्ट वैल्यू आपको लिख के देनी है, एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्लेरेशन देना है, रियलाइजेशन होना चाहिए विद इन 9 मंथ्स हो जाना चाहिए। कि पूरा पूरा का पूरा चैप्टर लिख दिया था जिससे आंसर में, पूरा जो प्रोविजन था सब कि 9 मंथ्स में जाती है। अगर आप एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट्स है वो दे रहे हैं तो भी 9 मंथ्स में जाती है। वेयर हाउस करता है तो 15 मंथ्स है, अदरवाइज सबको 9 मंथ्स होता है। वेयर हाउस को 15 मंथ्स है, बाकी सबको 9 मंथ्स होता है। Wonderful. Delay in receipt of payment ये देखते हैं हम। ऊपर तो उन्होंने क्या किया, पूरा का पूरा जो चैप्टर है वहां पे कॉपी पेस्ट कर दिया। Delay in receipt of payment, where in relation to goods or software export of which is required to be declared on the specified form and export of service in respect of which no declaration form has been made applicable, the specified period has expired and the payment therefore has not been made as aforesaid, the RBI may give to any person who has sold the goods or software or who is entitled to sell the goods or software or procure the sale thereof such direction as appear to be impediment impedient, uh, for the purpose of securing. The RBI direction दे सकता है for securing what? The payment thereof if the goods and service has been sold, and the sale of goods and payment thereof if goods or software has not been sold or re-import thereof thereafter in India, and the circumstance permit within such period as the RBI may specify in this behalf. ये क्या कह रहे हैं कि RBI को कभी भी लगता है कि पेमेंट नहीं आ सकता, मतलब ये डिले हो रहा है, तो RBI डायरेक्शन दे सकता है। I don't think this is very structured way, but हाँ this is what they have given in the suggested answer. तो एकदम सिंपल तरीके से कि अगर कभी भी डिले की बात आती है तो आप यही लिखोगे कि अगर कभी भी RBI को लगता है कि डिले हो रहा है तो RBI डायरेक्शन दे सकता है to do what, to secure the payment, to secure the payment. And अगर मान लीजिए गुड्स भेजे गए बाहर और वो वापस रीइंपोर्ट हो गए तो इस चीज को लेकर क्लैरिफिकेशन चाहिए कि भैया री इंपोर्ट हो गया उसका प्रूफ दे दो। Provided that omission of RBI to give direction shall not have the effect of absolving the person committing the contravention from the consequences thereof. वही कि आरबीआई ने अगर आपको उस टाइम पे नहीं पकड़ा, इसका मतलब नहीं कि आपके ऊपर कॉन्ट्रवेंशन नहीं आएगा, थोड़ा टाइम बाद आ जाएगा। सिंपल। तो क्या कहना है कि आरबीआई क्या कर सकता है डीले को ध्यान में रखने के लिए, कि आरबीआई डायरेक्शन इशू कर सकता है कि पेमेंट लाओ या फिर क्लैरिफिकेशन दो if at all you have re imported the goods, अगर सेल हुई है तो पेमेंट लाओ, सेल नहीं हुई है तो री इंपोर्ट का प्रूफ दिखा दो to recover in case of delay. Next, Mister Ashima, daughter of Mister Mittal, an exporter, is studying in Australia. बहुत अच्छी बात है। She wants to buy a flat in Australia. Ashima Australia में रहती है, ऑस्ट्रेलिया में फ्लैट लेना चाहती है। Since she is unmarried, she wants to make her father Mister Mittal a joint holder in the flat. वो हो, वो शादीशुदा नहीं है, इसलिए वो अपने पिताजी को जॉइंट ओनर बनाना चाहती हैं। For which entire proceeds are to be paid by her. हाँ, पूरा वो पे कर रही है। अब हमें बाकी चीज, बाकी लॉ वायलेट हो रहे हैं तो छोड़ो, हमें फेमा का देखना है, फेमा में क्या हो रहा है। State the provision of FEMA governing such type of transaction, कि क्या एक व्यक्ति इंडिया का बाहर प्रॉपर्टी खरीद सकता है। ये अब ये कि एक the money is flowing from the daughter, उससे फेमा वायलेट नहीं हो रहा है, फेमा तो वायलेट नहीं हो रहा है ना उससे। तो फेमा का प्रोविजन, फेमा को लेके पूछा कि क्या ये फेमा इस चीज के ट्रांजैक्शन को गवर्न करता है? जी हाँ, अलाउ करता है that a person resident in India can own a property outside India. On applying the relevant provision, can Mister Mittal join a daughter in acquiring such a flat in Australia? क्या मिस्टर मित्तल बाहर के फ्लैट अक्वायर कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। मिस्टर मित्तल वांट्स टू, ठीक, कोई प्रॉब्लम नहीं है, wants to receive advance payment against his export. अब ये क्वेश्चन ही बदल दिया एकदम कि हाँ, जो वो बेटी वहां पे फ्लैट ले रही है वो तो ठीक है, बट पापा को कुछ इंपोर्ट भी करना है, हाँ सॉरी एक्सपोर्ट भी करना है, तो उसके लिए मिस्टर मित्तल एडवांस पेमेंट ले रहे हैं, एक्सपोर्ट के लिए एडवांस ले रहे हैं from a buyer outside India. Explain the relevant provision. क्या एडवांस ले सकते हैं क्या? ये तो भाई हो गया कि अलाउड, अलाउड फेमा के हिसाब से अलाउड अलाउड। अब क्या देखिए एडवांस ले सकते हैं, बोले एडवांस ले सकते हैं बट कुछ रेस्ट्रिक्शन आते हैं कि एडवांस ले रहे हो तो वन ईयर के अंदर आपको एक्सपोर्ट कर देना है। एडवांस ले रहे हो तो उस पर अगर कुछ इंटरेस्ट रेट पेबल है तो उसकी लिमिट दे रखी है, उस लिमिट से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट नहीं होनी चाहिए। एडवांस ले रहे हो और अगर आपके टर्म्स में लिखा है कि मोर देन वन ईयर में पेमेंट, मोर देन वन ईयर में एक्सपोर्ट होना है, टू ईयर थ्री ईयर में, तो टू ईयर थ्री ईयर में भी कर सकते हो। अगर कुछ नहीं लिखा है तो वन ईयर में हो जाना चाहिए। तो ये जो एक्सपोर्ट के हमने प्रोविजन पड़े थे एडवांस अगेंस्ट एक्सपोर्ट के, वही यहाँ पे लिखना है। सबसे पहली चीज़ आ जाएगी कि भैया आप मस्ती से अक्वायर कर सकते हो, may acquire immovable property outside India, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। उसके बाद में by way of inheritance gift भी ले सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। और उसके बाद में आप ओवरसीज अक्वायर भी कर सकते हो। अब हमारा ये सब हो गया। In the light of the above discussion it is quite clear that Mister Mittal resident in India can join his daughter who is a resident outside India in acquiring the flat at Australia. I will tell you, ये हमने फेमा के हिसाब से बोला है। मैं अगर आपको सही बताऊं ना तो ये एक्चुअली कर नहीं पाएगा। It can never happen that property हम दोनों के नाम पे हो रही है और पैसा पूरा आप दो, it is not allowed. But इन्होंने हमें क्वेश्चन में क्या पूछा है कि ऐसा हो रहा है, फेमा अलाउ करता है क्या? तो हम क्या लिखते हैं भैया जी, हाँ फेमा के हिसाब से इट इज अलाउड कि मिस्टर मित्तल बाहर प्रॉपर्टी ले सकते हैं, बिकॉज रेसिडेंट को बाहर प्रॉपर्टी एक्वायर करना अलाउड है।
ठीक है। एडवांस पेमेंट अगेंस्ट एक्सपोर्ट, अब उसका पूरा रूल लिख दिया उन्होंने कि आप एडवांस पेमेंट करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन 1 ईयर के अंदर आपने एक्सपोर्ट कर देना है। जिस ऑथराइज डीलर से आपका एडवांस आया उसी ऑथराइज डीलर से आप एक्सपोर्ट के भी डॉक्यूमेंट्स भेजोगे। आप मैक्सिमम इंटरेस्ट दे सकते हो, LIBOR plus 100 basis points, document same authorise dealer के थ्रू होंगे, दैट्स इट। और उसके बाद में अगर आपके डेफर्ड पेमेंट उसमें लिखा है कि आप 2 साल बाद एक्सपोर्ट करना हो तो 2 साल बाद करो, कुछ नहीं लिखा है तो 1 ईयर में हो जाना चाहिए, बियॉन्ड 1 ईयर का भी अलाउड है, दैट्स इट, खत्म। नेक्स्ट इज 31, सेम वही, Bharat Computer Hardware Limited received an advance payment for the export of high-tech hardware to a business concern in Singapore by entering into an export agreement to supply the hardware within 6 months from the date of receipt of advance payment. कि ये हुआ है कि एडवांस पेमेंट आया उसके 6 मंथ्स के अंदर हम कर देंगे export. Sorry, the shipment of hardware was made after 9 months. Uh, 6 months का बोला 9 मंथ्स में कर रहे हो। And the document covering the shipment was routed through an authorized dealer through whom the advance was received. हाँ, तो जिस ऑथराइज्ड डीलर से एडवांस आया उसी से हमने थ्रू रूट करके भेजा। Examine whether Bharat Computer has discharged the obligation according to the provision of FEMA. Is it possible to receive advance payment where the export agreement provides for shipping of goods within 15 months from the date of receipt of advance payment and also identify the maximum rate of interest payable? सब कुछ कर सकते हो आप, बिल्कुल उसने सही किया, उसको 6 मंथ्स में करना चाहिए था बट उसने 9 मंथ्स में कर दिया है, कोई वायलेशन तो नहीं है। हाँ, उसने डिले किया, उनके कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से कुछ इंटरेस्ट पेबल होगा तो उसको पे करना होगा, अदरवाइज कुछ नहीं। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आया, उसने ऑब्लिगेशन कर दिया है क्या? हाँ, उन्होंने रूट किया authorise through the authorise dealer through the advance was received, ये सही किया उन्होंने, जिस ऑथराइज डीलर से एडवांस आया उसी के थ्रू रूट करना था। फिर फर्दर क्वेश्चन पूछा कि क्या कभी ऐसा अग्रीमेंट हो सकता है क्या कि हमने अभी एडवांस ले लिया है और 15 मंथ्स के बाद एक्सपोर्ट कर रहे हैं, लॉ में तो 1 ईयर की लिमिट है। अरे पढ़ाया ना क्या अलाउड है, आप अगर अग्रीमेंट में लिख दोगे 2 ईयर 3 ईयर 15 मंथ्स तो दैट इज अलाउड, तो अलाउड है। And also identify the maximum rate of interest payable on the advance. Maximum rate of interest क्या होता है, LIBOR plus 100 points. 100 points का मतलब होता है 1%, LIBOR plus 100 basic point, that means 1%। Don't you think life is super easy? कहीं कोई परेशानी होता है, एक एक इशू को वन बाय वन आप हैंडल कर पा रहे हो कंफर्टेबली। चलिए now let's see question number 32। इतने सारे क्वेश्चन है तो आप थोड़े से हिल गए होंगे, बट यार एक साथ में खत्म करते हैं, बहुत ज्यादा आसान है ये बात तो तय है। और हमने शुरुआत में दिमाग लगाने वाले थे, ये तो डायरेक्ट आ गए। और Next is what? Sunita Garments Limited is engaged in the business of exporting leather garments. The company is neither located in SEZ nor is available any special status like status holder. कि भैया वो एक्सपोर्ट करना चाहते हैं लेदर, लेकिन वो एसईजेड वगैरह कुछ नहीं है, एक्सपोर्ट होगा क्या? बिल्कुल होगा। The company seeks your advice regarding the time limit within which the company is required to realize and import into the foreign exchange arising out of export. क्या हमने एक्सपोर्ट कर दिया, कितने समय में पैसा इंडिया में आना चाहिए? भैया 9 मंथ्स में, अगर वेयरहाउस में भेज रहे हो तो 15 मंथ्स में। To be paid to the authorized dealer referring to the provision of FEMA. Advice करो, 9 मंथ में आ जाना चाहिए, वेयरहाउस है तो 15 मंथ्स में आ जाना चाहिए, और आरबीआई आपको एक्सटेंशन भी दे सकता है।
Mr. Ramesh is an expert of goods and service. Explain briefly his duties under the Foreign Exchange Management Act with reference to the following. Furnishing information relating to export. कि export से उसको information क्या देनी होती है? Realization, repatriation, foreign exchange on such export. कि भैया सारी information आपको export से रिलेटेड देनी होती है कि expected value क्या है आपके transaction का, वो सब आपको देना है। अगर expected value ascertainable नहीं है तो आपको market condition के हिसाब से क्या लगता है वो सब देना है आपको। Realization, repatriation कितने टाइम में हो जाना चाहिए वापस? 9 months, 15 months, 9 months, normally 9 months. Warehouse करो तो 15 मंथ्स, वेयर हाउस में कर रहे हो तो 15 मंथ्स, और एसईजेड वगैरह करें तो उनको भी 9 मंथ्स। ये सारी इंफॉर्मेशन आपको देनी है। रियलाइजेशन एंड रिपैट्रिएशन के अंदर वापस वही कि आपका रियलाइजेशन रिपैट्रिएशन हो जाना चाहिए। इन्होंने तो और समरी में लिख दिया कि रियलाइजेशन रिपैट्रिएशन इंडिया में हो जाना चाहिए तुरंत प्रभाव से, ठीक है। Question number 34, according to Foreign Exchange Management Act a person resident in India shall take all reasonable steps to repatriate to India any amount of foreign exchange earned. ये नॉर्मल सेक्शन 8 और 9, पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर सेक्शन 8 भी एप्लीकेबल हो जाता है कि कोई भी पैसा अगर आपने रिपैट, अ, बाहर कमाया तो रिपैट्रिएट और रियलाइज करना इंडिया में तुरंत। ये क्या कह रहे हैं, a person resident in India shall take all reasonable steps to repatriate to India any amount of foreign exchange earned and accrued to him. जो भी पैसा उसको इंडिया में लाना होता है। थोड़ा वापस स्लो करता हूँ। What is meant by the expression repatriate to India? Repatriate to India का मतलब क्या है? तो जो डेफिनेशन में हमने पढ़ा कि repatriate to India का मतलब होता है कि आप उस पैसे को ऑथराइज डीलर के साथ में रुपीस में कन्वर्ट करा दो, या फिर you can hold it into the accounts with authorised dealer. Perfect. State the cases where foreign exchange can be held or need not be repatriated to India. कौन से ऐसे केसेस हैं जिसमें इंडिया में रिपैट्रिएट करने की कोई आवश्यकता नहीं है? अरे बेटा जी, सेक्शन नंबर 9 is an exception to section number 8, उसमें 5 केसेस दिए होते हैं। इन 5 केसेस में इंडिया में रिपैट्रिएट करने की कोई आवश्यकता नहीं है। वही 5 केसेस के आंसर है। यस, जहां पे आप लिमिट के अंदर जो आरबीआई ने हर एक व्यक्ति को लिमिट दी है उसके अंदर होल्ड कर रहे हो, या फिर स्पेसिफिक लिमिट दी है उसके अंदर आप होल्ड कर रहे हो, या फिर बिफोर 1947 आपने होल्ड कर रखा है, वो जो बिफोर 1947 होल्ड कर रखा है वो आपने इनहेरिटेंस या गिफ्ट में किसी को दे दिया है। और लास्ट इज व्हाट कि अगर आप बाहर गए थे, आपको ऑनरेरियम, गिफ्ट, सैलरी वगैरह के तौर पर रेम्यूनरेशन तो आपको कुछ पैसा मिला है लिमिट के अंदर, तो ये भी आप होल्ड करके रख सकते हो। Any other specified receipt, section number 9 आ गया, wonderful. Question number 35. Mr. Raman is a software engineer of Armtec Limited. The company sent him to Japan to develop a software program that is on deputation of 2 years. 2 साल के लिए भेजा उसको abroad. He earned a sum of dollar three thousand as an honorarium there. On his return to India, he wants to hold this foreign currency with him. Whether Mr. Raman will be allowed to keep the foreign currency. तो क्या कहा सबसे पहले इन्होंने? इन्होंने कह दिया सेक्शन नंबर 8 कहता है कि बाहर से कोई भी पैसा कमाया, it has to be repatriated and realized to India. That is what section number 8 says. But section number 9 gives certain exception. और लास्ट पॉइंट कहता है कि बाहर से अगर आपको कुछ ऑनरेरियम मिला है तो आरबीआई के लिमिट के अंदर आप उसको होल्ड करके रख सकते हो। Frankly current module current content के हिसाब से आपको इतना ही लिखना है, लेकिन सजेस्टेड आंसर ने उस लिमिट पे भी बात कर दी कि वो लिमिट कितना दे रखा है, तो इसलिए इस क्वेश्चन को मैं कर देता हूं स्टार मार्क कि हमारे मॉड्यूल में कहां तक दे रखा है, हमारे स्टडी मैट में क्या दे रखा है कि आप ऑनरेरियम वगैरह ले सकते हो within the limit by RBI, बस इतना ही लिखना है। लेकिन यहां पे उन्होंने उस लिमिट के बारे में भी बात कर ली है।
यस, इनका कहना है कि कितना होल्ड कर सकता है, a person can retain up to two thousand dollar और इक्विवेलेंट, कि टू थाउजेंड डॉलर और इक्विवेलेंट वो होल्ड करके रख सकता है उधर। तो अगर टू थाउजेंड डॉलर इक्विवेलेंट होल्ड करके रख सकता है तो फिर वहाँ तक होल्ड किया तो चलेगा। इस केस में उसने कितना होल्ड कर रखा है, थ्री थाउजेंड। कहाँ पे लिखा हुआ है थ्री थाउजेंड? यस, थ्री थाउजेंड डॉलर। तो टू थाउजेंड तक ही अलाउड है और उसने अगर थ्री थाउजेंड होल्ड कर रखा है तो ये लॉ से बाहर आ जाएगा, ऐसा, ठीक है, clear. But, uh, to our limited understanding, हमें तो क्या रखना है, हमें लिमिट तक ही रखना है, बिकॉज यहाँ पे बहुत कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं। तो मेरा सजेशन क्या रहेगा, आप एग्जाम में ये टू थाउजेंड वाली लिमिट में ही नहीं जाएं, आप यही लिखें कि विद इन आरबीआई के लिमिट में अगर होल्ड कर रखा है तो अलाउड, अदरवाइज नहीं है, बिकॉज यहाँ पे हमने टेन थाउजेंड फाइव थाउजेंड की लिमिट भी तो पढ़ा है। So this limit is same in certain cases, not same in certain cases, there are further complications. तो हम स्टडी मैट से स्टिक करके रहते हैं। जैसे मैंने बताया कि इस टॉपिक के अंदर changes comes very frequent and not just the amendments, ICAI also किसी टॉपिक को सिलेबस में रखता है, किसी टॉपिक को निकाल देता है, तो ये सब भी बहुत फ्रीक्वेंटली रहता है। एंड दैट इज वाई कभी कभी कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं कि ये कहाँ है ऐसा, तो इट्स वेरी ईजी। तो बट हमें ओवरऑल क्वेश्चंस का लेवल काफी आसान लग रहा होगा, ऐसा मैं प्रिज्यूम करता हूँ, ठीक है। अरे बच्चा क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, एक बार आप रीड करो थर्टी सिक्स, मैं ते चार्जर कनेक्ट करता हूँ। Read thirty six question, read question number thirty six. बच्चा क्वेश्चन, लड्डू लड्डू। यस पीपल, अगर कोई व्यक्ति ने रिटर्न्स वगैरह फाइल नहीं किए हैं जो कि एपी ने उसको बोला था, तो क्या होगा? तो क्या होगा भैया जी? तो उसके ऊपर पेनल्टी लगेगी टेन थाउजेंड रुपीज तक की, या फिर अगर कंटिन्यूइंग ऑफेंस है तो टू थाउजेंड पर डे की। ये हम पढ़ चुके हैं पहले मस्ती में, सेक्शन नंबर इलेवन के आसपास। Next question, The RBI of India receives a complaint that an AP has submitted incorrect statement and information to RBI. AP ने गलत इंफॉर्मेशन दी है, हाँ। Explain the powers of Reserve Bank with regard to inspection of records of AP. के एपी के रिकॉर्ड्स को इंस्पेक्ट कर सकते हैं, जी हाँ, उसका सेक्शन है पूरा। हम जब पढ़ते हैं सेक्शंस टेन इलेवन ट्वेल्व, तो वहां पे इसी के तो सेक्शंस आते हैं सारे।
इंस्पेक्शन के referring the provision of FEMA state the duties of the above authorised person. ठीक है, कह रहे हैं कि जब भी कोई भी व्यक्ति को लगता है, तो जब भी कोई भी व्यक्ति को लगता है तब इंस्पेक्शन हो सकता है, आरबीआई को लगता है तो उसके अंदर क्या होगा, वीओएस, ठीक है ना, कि क्या होगा, वेरीफाई करेंगे करेक्टनेस, ऑब्टेन करेंगे और कोई इंफॉर्मेशन है तो, एंड सिक्योर करेंगे compliance of the provision of the act. तो इसके कारण से इंस्पेक्शन हो सकता है। उस व्यक्ति के ऊपर ड्यूटी होती है, ऑथराइज्ड पर्सन के ऊपर इट इज अ ड्यूटी कि वो हर एक को पूरा कोऑर्डिनेट करे, कि उसके सारे एम्प्लॉय जो भी डायरेक्टर मैनेजर जो भी हैं वो सब पूरा, आ, हमारे साथ कोऑर्डिनेट करें, जो भी डॉक्यूमेंट्स मांग रहे हैं, इंफॉर्मेशन मांग रहे हैं वो दे दें। कॉन्ट्रवेंशन एंड पेनल्टी, अब हम धीरे धीरे सेक्शंस में आगे बढ़ रहे हैं, 10 11 12 13 14 15 ऐसे आगे, तो अब आगे बढ़ रहे हैं। Explain the meaning of adjudicating authority under the FEMA, section कौन सा आएगा, दिमाग में आ रहा है। उसके बाद में एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी सेक्शन, अब सीधा हम आगे बढ़ चुके हैं, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी सेक्शन नंबर 16 में बात की जाती है उनकी, ठीक है। Under the FEMA, the power available to the said authority to pass order imposing penalty and enforce the same in relation to the violation of FEMA by Mr. Dubious resident in India. तो एक व्यक्ति है, उसने कुछ गलती की तो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी उस पर क्या कर सकती है, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी कौन है, पूरा का पूरा सेक्शन नंबर 16 का कंटेंट यहाँ पे आता है कि एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी कौन होती है, पावर क्या है उसके पास में, उस, उस वो क्या, वो ऑफेंस पे पेनल्टी इंपोज कर सकती है, कोई भी पेनल्टी अगर उसने इंपोज की है उसका जुरिस्डिक्शन डिसाइड करते हैं, क्या कर सकती है वो, इंक्वायरी वगैरह कर सकती है, principle of natural justice follow करेगी, पेनल्टी का अमाउंट कितना दे सकती है वो। सेक्शन नंबर अंडरस्टैंड करना, सेक्शन नंबर 13 के अंदर पेनल्टी का अमाउंट आता है, वापस पीछे आ रहे हैं। सेक्शन 13 पेनल्टी का अमाउंट क्या कहता है, whether the offence is, if the amount is quantifiable तो अमाउंट इन्वॉल्व इंटू 3 कर दो, नॉट क्वांटिफाइबल 2 लाख तक चिपका दो, कंटिन्यूइंग ऑफेंस है 5000 पर डे तक चिपका दो, वही जो हमने पढ़ा है पूरा का पूरा कंटेंट यहाँ पे लिखना है, सब यहाँ पर ऐसा कैसा दे रखा है। फिर कॉन्फिस्केशन भी हो सकता है, और जो भी पैसा है direct the foreign exchange holding of any person committing the contravention shall be brought back to India और retain outside the direction, outside as per direction, जो भी डायरेक्शन होगा बाहर रखना इंडिया रखने वो भी ऑर्डर होगा। एनफोर्समेंट ऑफ ऑर्डर, कि एनफोर्समेंट पेनल्टी कितने टाइम में पे हो जानी चाहिए, तो ये भी हमने पूरा पढ़ा है कि पेनल्टी 90 डेज में पे हो जानी चाहिए, नहीं किया तो इंप्रिजनमेंट होगा, पेनल्टी 1 करोड़ इतने करोड़ से ज्यादा है तो इतना इंप्रिजनमेंट हो सकता है, इससे कम है तो इतना होगा, सब चीजें। 90 डेज, 1 करोड़, 3 ईयर्स, 6 मंथ्स, 1 करोड़ से कम है तो 6 मंथ्स, उससे ज्यादा है तो, अ, 3 ईयर्स तक की इंप्रिजनमेंट हो सकती है। उसके बाद में वही एकदम समरी में उन्होंने 14 के बारे में भी लिख दिया। 14 हमने जो पूरा रामायण नहीं पढ़ा था, उन्होंने एकदम समरी में 14 के बारे में लिख दिया कि डिटेंशन होगा, अरेस्ट भी हो सकता है, आपने पे कर दिया तो आपको जाने देंगे, ये सारी चीजें। तो उन्होंने पूरा का पूरा, पूरा का पूरा इन, अ, जो एडजुडिकेटिंग ऑफिसर का यहाँ पे लिखा है। स्टार मार्क क्यों कर रहा हूँ, सेक्शन नंबर 14 इज अ सेक्शन जो आप कभी भी पूरा पढ़ने का आपका मन ही नहीं होगा, तो एग्जाम के एक दिन पहले भी अगर इरिटेशन हो तो ये सिंपली पढ़ लिया तो इससे आपको उसका पूरा आइडिया मिल जाता है। सिंपल। तो क्या कहना है, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी कौन होती है, वो किस केसेस में क्या करेगी, सिंपल। तो एक डायरेक्ट क्वेश्चन है, आई डोंट थिंक कि आपको भी कभी ट्रबल कर सकता है।
अब सारे इजी आ रहे हैं, आप देखोगे सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, तो एक थोड़ा बहुत छोटा मोटा केस स्टडी भी बनाया तो डिफिकल्ट नहीं बना पा रहे, ठीक है। Mister X an Indian national has failed to realise then repatriate foreign exchange worth more than 2 crore, 2 crore से ज्यादा के फॉरेन एक्सचेंज को रिपैट्रिएट नहीं किया, नहीं किया, नहीं किया। Mister X has realised that he has committed a contravention and he is desiring to compound the offence. Section involved कौन सा होता है? सेक्शन नंबर 15 कंपाउंडिंग करा सकता है। तो अभी क्या कह रहे हैं कि उसने अगर रिपैट्रिएट नहीं किया है तो ही, uh, on him penalty can be levied under section 13। Wonderful. Section number 15 कहता है वो कंपाउंडिंग की एप्लीकेशन दे सकता है। वो which type of question most likely in exam is on past and direct और केस बेस्ड, बिल्कुल बताता हूं मैं, ठीक है। तो एंड में सारे क्वेश्चन कंप्लीट करने के बाद बता देता हूं कि कैसे प्रकार के क्वेश्चंस की अपेक्षाएं ज्यादा है, ठीक है। तो एकदम मस्ती में एकदम इजी चल रहा है बिना तो एक गधों, कभी कभी क्या टॉपिक अगर बहुत ज्यादा आसान होता है तो आप लोग हाँ, चलो खत्म करो, गधों आसान है बट अच्छे से पढ़ लो ना। आप समझो जनता रो रही है फेमा को लेके, तो अगर आपको कोई टॉपिक आसान लगा तो it's a great thing, it's a great thing, this is because the way you have revise thoroughly. तो एकदम मस्ती रहो, साथ में एक बार 47 क्वेश्चन है, 39 पे हम हैं, एक बार रैप अप होने तो फिर जनरल बात करेंगे, ओके। तो संभालो अपने क्वेश्चंस को भी। चलिए क्या बता रहा था मैं, सेक्शन नंबर 13 के अंदर, सेक्शन नंबर 13 के अंदर उसके ऊपर पेनल्टी होगी। सेक्शन 15 के अंदर कंपाउंडिंग की एप्लीकेशन दे सकता है, 180 डेज के अंदर कंपाउंडिंग हो जाना चाहिए। एक बार कंपाउंडिंग हो गई तो उसके अंदर कॉन्ट्रावेंशन की कोई पेनल्टी नहीं हो सकती। That's what you mean by compounding. Then adjudication and appeal, हमें तो पता ही है 16, 17, 18, 19, 35। 16 adjudicating authority, 17 appeal to special director, 18 appellate tribunal, 19 appeal to appellate tribunal, 35 appeal to high court. वही सब यहाँ पे। A person aggrieved by an order made by special director desires to file an appeal against the said order to appellate tribunal, but the time period of limitation is 45 days. As per section 19(2 of Foreign Exchange Management Act has expired. Advice कि भैया उसको 45 days में अपील फाइल करनी थी, वो एक्सपायर हो गया, क्या करेगा भैया? अरे भैया नॉर्मली अपीलेट ट्रिब्यूनल में अपील फाइल करने का पीरियड 45 डेज, बट अगर उसके बाद भी आप अपील फाइल करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, if at all you prove there is sufficient cause. बस वही लिखना है कि आप कर सकते हैं, बट आपको सफिशिएंट कॉज प्रूव करना होगा, तो आप उसके बाद में भी अपील फाइल कर सकते हैं। Next, India Exports Limited engaged in the export of software to US. One party in US to whom the company exported certain products failed to pay the amount. हमने एक्सपोर्ट किया, वो अमाउंट पे नहीं कर पाया, resulting into non-repatriation of amount to India. क्या वो उस अमाउंट का रिपैट्रिएशन हो ही नहीं रहा है बिकॉज वो पे ही नहीं कर रहा है। The adjudicating authority on coming to know about this levied a penalty on Indian Export Limited under the provision of Foreign Exchange Management Act. The company seeks your advice as to which authority to whom it can make an appeal. अरे मैं एक्सपोर्ट किया, उसने पे नहीं किया, तो मेरे ऊपर ऑर्डर पास कर दिया, पेनल्टी लगा दी इसने, मैं अपील किसके पास करूं? तो क्वेश्चन यहां पर यह है, appeal against the decision of authority, state of the time limit within which appeal can be lodged. ये पूछ रहे हैं भैया अगर एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने कोई ऑर्डर पास किया है तो अपील किसके पास लेके जाओगे? तो भैया सुनो, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी ने अपील ऑर्डर पास किया तो अपील स्पेशल डायरेक्टर अपील के पास भी जा सकती है और एडजुडिकेटिंग और अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास भी जा सकती है। अगर आपका ऑर्डर पास किया है असिस्टेंट या डेप्यूटी, असिस्टेंट या डेप्यूटी कमिश्नर एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने, असिस्टेंट या डेप्यूटी एनफोर्समेंट डायरेक्टर ने अगर आपका ऑर्डर पास किया है तो appeal will go to special director within 45 days. और अगर इनके अलावा किसी ने ऑर्डर पास किया है then appeal will go to directly appellate tribunal within 45 days. ये दिमाग में क्लियर होना चाहिए, आई थिंक सबका क्लियर होगा। या तो यही बता रहे हैं कि डिपेंड करता है किसने ऑर्डर पास किया है। अगर ऑर्डर पास किया है, देखो 17 और 19, यस 17 में जाएगा स्पेशल, 17 के अंदर जाएगा आपका स्पेशल डायरेक्टर के अपील पास अपील, और 19 में जाएगा एपेलेट ट्रिब्यूनल के पास। तो वही सब यहाँ पर कह रहे हैं, अपील टू स्पेशल डायरेक्टर जाएगा विद इन 45 डेज, उसके बाद में भी कर सकते हो सफिशिएंट कॉज। एपेलेट ट्रिब्यूनल भी 45 डेज, उसके बाद में भी कर सकते हो आपका अगर सफिशिएंट कॉज तो। और उसके बाद में ये दोनों लोगों ने किया है, कौन सा, असिस्टेंट डायरेक्टर या डेप्यूटी डायरेक्टर, तो जाता है स्पेशल डायरेक्टर के पास, ठीक है। और अगर आप इन सबसे भी, इनके ऑर्डर से भी खुश नहीं है, thereafter you can go to high court. Special director का ऑर्डर आया उससे खुश नहीं तो एपेलेट ट्रिब्यूनल में आते हैं, उससे खुश नहीं सीधा हाई कोर्ट में जाते हैं विद इन 60 डेज। क्वेश्चन नंबर 42, वापस एक case, case study based question आया। Mister Bandha, software engineer, Indian origin, took employment in USA, USA में एम्प्लॉयमेंट लिया है, ओके। देयर आफ्टर यूएसए में एम्प्लॉयमेंट लेने के बाद he is a resident of USA for a long time, he desires to acquire a farm house in Munnar. उसकी इच्छा है कि वो मुन्नार में एक फार्म हाउस अक्वायर करना चाहता है। Further he wants to make investment in KGL Nidhi limited, registered as Nidhi. वो इंडिया में निधि में इन्वेस्ट करना चाहता है और वो इन्वेस्ट करना चाहता है Rose real estate in Indian company form for development of township. Development of township के लिए वो इन्वेस्टमेंट करना चाहता है। तो भैया देखो, फार्म हाउस में तो बाहर के व्यक्ति को अलाउ ही नहीं करेंगे, अलाउ करेंगे क्या रहा हूं। उसके बाद में इंडियन यूएसए, बाहर का व्यक्ति इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहता है, उसके बाद में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है निधि में, निधि कैपिटल अकाउंट के अंदर प्रोहिबिटेड है क्या? उसके बाद में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है रोज रियल एस्टेट में, रोज रियल एस्टेट, रुकना रुकना रुकना, an Indian company form for the development of township, real estate में तो अलाउड नहीं है, लेकिन अगर हम बात करते हैं डेवलपमेंट ऑफ टाउनशिप की, तो development of township is not included in real estate business, इसलिए ये अलाउड होगा। I hope you understanding. Development clear real estate के अंदर बताया डेवलपमेंट ऑफ टाउनशिप अलाउड है, तो ये अलाउड नहीं होगा, ये भी अलाउड नहीं होगा, लेकिन डेवलपमेंट ऑफ टाउनशिप अलाउड होगा। क्लियर है? रियल एस्टेट अलाउड नहीं होता, डेवलपमेंट ऑफ टाउनशिप अलाउड होता है। अब उसके अंदर उन्होंने एक और सब क्वेश्चन रखा है, mister unsatisfactory brother of mister Badwa residing in Chennai is aggrieved by an order made by appellate tribunal established in the foreign exchange management desire to further appeal. अब एक व्यक्ति है रैंडम, एकदम अलग ही क्वेश्चन है, अनरिलेटेड क्वेश्चन है कि उसका एक भाई है बस, ये रिलेटेड है, उसको वो एपेलेट ट्रिब्यूनल के ऑर्डर से खुश नहीं, उसको अपील करनी है, बताओ क्या करेंगे। तो उसमें क्या लिखा है, बताओ क्या करेंगे। तो भैया जी वो अपील कर सकता है हाई कोर्ट में within sixty days under section 35 only on question of law. Question 43, a French manufacturing company desires of setting a branch office at Pune seeks your advice on the object for which company may be allowed to set up the desired branch office. Advise that the company about the procedure. अभी कह रहे हैं कि किस किस बेसिस पे किस किस चीजों के लिए हो सकता है। I don't think you have to read this कि ये सब चीजें अब आपके लिए काम की भी नहीं है, ठीक है। पर इन्होंने बताया पूरा, ये सब आप कहीं पे आपके इसमें कवर्ड नहीं है कि वो पेरेंट कंपनी को रिप्रेजेंट करने के लिए, रिसर्च वर्क करने के लिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने के लिए, प्रमोट करने के लिए, प्रोफेशनल कंसल्टेंसी, तो ये सब चीज़ें अब आपके सिलेबस में है नहीं, तो I don't think you to read it. अब उन्होंने दे रखा है तो अगर आप एक बार उसको सिर्फ रीड करना चाहते हैं तो कर लीजिए, बाकी आई डोंट थिंक ये क्वेश्चन आपको याद करने की आवश्यकता है।
Not to focus. ठीक है, तो ये सब आपके सिलेबस का पार्ट तो नहीं है, स्टडी मैट में ये सब कुछ कहीं पे भी नहीं है। ठीक है, एंड 43 क्वेश्चन ही थे and this is the last question. चलो एक बात मुझे बताओ, ये हो गए, हो गए सारे क्वेश्चंस, आपको ऐसा नहीं, मतलब जस्ट टेल मी, ये 43 क्वेश्चंस हैं, 43 में से I believe 35 plus question right now, just अभी हमने कंप्लीट किया, अभी आपने रिवीजन नहीं किया, आपने सेल्फ स्टडी नहीं किया, अभी तो एग्जाम के पहले आप कम से कम इसका 2 बार 3 बार तो रिवीजन करोगे मिनिमम, आपने वो कुछ नहीं किया है। Don't you think you are able to answer more than 35 questions damn comfortably? So कौन है वो लोग जो अननेसेसरली कहते हैं फेमा डिफिकल्ट है? फेमा कब डिफिकल्ट लगता है? तो फेमा को पढ़ने की एक अप्रोच अलग होनी चाहिए। नॉर्मली कोई भी चीज़ हम पढ़ते हैं तो हमें क्या पता है कि कोई भी चीज़ों को अगर हम पढ़ते हैं ना फटाफट देखना देखना देखना, उनको याद रखना है। फेमा ऐसा नहीं है। फेमा में आपने अगर एक बार अच्छे से समझ लिया, मैं आपको कह रहा हूँ सुनना अच्छे से, फेमा में 80% क्वेश्चंस जो एग्जाम में आएंगे, 80% क्वेश्चन जो पॉसिबिलिटी है कि फेमा से जो 80% क्वेश्चन बनते हैं उसमें आपको याद नहीं रखना है, उसमें आपको रटने की आवश्यकता ही नहीं है, आपको अच्छे से समझना है, आपको सिर्फ इतना सा ध्यान, there is one thing that you have to remember it and one thing that you have to understand it. यहां पे आपको सिर्फ समझना है, अगर आप समझ गए, देखो आपको ये तो याद रह रहा है ना, मैं आपसे ये नहीं पूछ रहा हूं कि बताओ कि परमिसिबल की लिमिट में पीआरओआई में कौन कौन से पॉइंट आएंगे, पीआरआई में कौन कौन से पॉइंट आएंगे, ये नहीं पूछ रहा हूं। बट अगर एक पॉइंट दे दिया तो you should be able to identify, हाँ ये पीआरआई के लिमिट में आता है, अगर एक पॉइंट दे दिया तो हाँ ये यहां पर आता है। तो आपको इतने अच्छे से पढ़ना है, इतने अच्छे से पढ़ा है आपने कि you are able to make that placement. तो फेमा में you don't have to waste a lot of time in rectifying, because 80% possibility ये है कि ऐसा क्वेश्चन आएगा जो कि याद करने की आवश्यकता ही नहीं है उसमें। तो एक बालक का क्वेश्चन था बीच में, which type of question most likely in exam based on past trend. I believe you will get case study question. I believe you will get a case study question. Case study question की अच्छी बात यह है कि अगर आपने अच्छे से समझा है तो केस स्टडी क्वेश्चन आप आसानी से हैंडल कर पाते हैं, बट केस स्टडी क्वेश्चन में प्रोविजन लिखने के लिए थोड़ा तो याद होना ही चाहिए, and that is why we revise it frequently. That is why we revise it frequently. मेरा मानना है कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आएगा, केस स्टडी क्वेश्चन आएगा और आप उसको बहुत मस्ती से सेल थ्रू कर पाएंगे। We have seen all the questions ना, कहाँ परेशानी, कहाँ फेमा में परेशानी है। बट आप बस आपसे मेरी एक रिक्वेस्ट है, मैं ये मानता हूं कि आज की तारीख में आप में से एक भी बच्चा ये नहीं बोल रहा होगा फेमा डिफिकल्ट है, 100% आपके आसपास वाले भले ही बोल रहे होंगे, आप नहीं बोल रहे होंगे, लेकिन I don't want after a month और 2 मंथ you see question, अरे यार ये तो कुछ याद ही नहीं आ रहा है, एंड you से फेमा डिफिकल्ट है। And that is why what I have a sincere request is कि नेक्स्ट सेशन में मैं आपके साथ मिलके पूरा का पूरा फेमा रिवाइज कराऊंगा, मतलब फेमा का फर्स्ट पार्ट भी, P R I, P R O I, capital current, सब कुछ, और एंड तक एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग तक पूरा रिविजन करवाऊंगा। आपने बस इतना सा करना है कि जो चार टॉपिक्स हमने साथ में पढ़े, सेबी एलओडीआर, Arbitration conciliation, FCRA and FEMA. आपने एटलीस्ट बेयर मिनिमम आपने इनके जो रिविजन एंड का जो मैंने रिविजन सेशन लिया है वो रिविजन सेशन आपने टाइम टू टाइम देखते जाना है। तो जब आप when you are travelling, when you get time, आप कभी ऐसा ओ, मतलब ऐसा ओवरनाइट ट्रैवल कर रहे हो, जब आपको टाइम मिल रहा है ना, तब वो रिविजन सेशन आपको देखते रहना है, देखते रहना है। अगर वो रिविजन सेशन देखते रहना तो आपका लिंकिंग नहीं छूटेगा। And then I believe I am one of those teachers who believe self study is what takes you to that level. ठीक है, टीचर अगर पास कराता ना तो सारे बच्चे पास हो जाते, तो टीचर पास नहीं कराता है। हाँ, टीचर अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स अगर दे देते हैं ना तो स्टूडेंट के लिए लाइफ काफी आसान जरूर हो जाती है, बट टीचर पास नहीं कराता है। बिकॉज अगर कोई भी टीचर पास, मुझे लगता है कोई भी टीचर पास नहीं करा सकता है। कोई ऐसा सुना क्या फाइनल लेवल पे क्या यहाँ क्लास की तो हंड्रेड परसेंट पास होते हैं? इंपॉसिबल है ना, कोई नहीं हो सकता। इट इज इम्पॉसिबल कि अगर कोई टीचर पास कराता तो सारे बच्चे पास होते ना, और सारे बच्चे तो ऑल ओवर इंडिया लेवल पर CA Final पे कभी पास नहीं हो सकते। किसी भी टीचर के बैच के सारे स्टूडेंट्स तो कभी पास नहीं होते होंगे। But what you have to understand, teacher makes the life, makes your life comparatively easier for sure, and if he gives you the correct way of going forth, correct approach से पढ़ाए और आप सही एफर्ट्स ले लेते हो, then nothing can stop you. That's what I believe. When I say that all of you can clear, आप कंफर्टेबली क्लियर हो सकते हो, बट आपको सही डायरेक्शन में एफर्ट्स तो लेने पड़ेंगे। तो मैं मेरे चार टॉपिक्स पे आपसे क्या अपेक्षा रखता हूँ कि चारों रिविजन सेशन आप फ्रीक्वेंटली देखें जैसे जैसे टाइम परमिट करता है, और फिर जब टाइम मिलता है फिर आप नोट्स को बैठ के पूरा रीड कर लो। आपने नोट्स को बैठ के पूरा रीड कर लिया और रिवीजन सेक्शंस फ्रीक्वेंटली देख रहे हो, I am telling you there is nothing in the world which can stop you then, nothing in the world which can stop you then. Sir क्या कभी ऐसा होता है क्या कि आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन आ जाए? I will tell you frankly, हो सकता है, CA Final लेवल पे ऐसा हो सकता है, but what I have seen out of my experience, ऐसा हार्डली पाँच दस मार्क्स के लिए होता है। कभी ऐसा नहीं होगा कि पेपर में से fifty percent paper out of syllabus आ गया, ऐसा कभी नहीं होता। नॉर्मली पूरा स्टडी मैट से ही आता है नॉर्मली, बट कभी अगर ऐसा कोई सरप्राइज क्वेश्चन उन्होंने फेंक भी दिया आप पे तो फाइव टेन मार्क्स के लिए पूछते हैं, आप कंफर्टेबली एग्जाम्पशन स्कोर करके निकल सकते हो फिर भी, और ऑप्शन भी तो होता है एग्जाम में, तो कभी भी इतना डरना नहीं है। Focus on study mat, believe in your study mat and go ahead, there is nothing which can stop you. I think FEMA अब आपको लाइट लग रहा होगा, जो मैंने आपको एक प्रॉमिस किया था कि लास्ट सेशन के दिन मैं पूछेगा कि FEMA कैसा है, आज आई थिंक सबको FEMA ईजी लग रहा होगा। क्वेश्चन देखो ना, आराम से हो रहे हैं, परेशानी की बात कर, राइट? तो I hope all of you would be feeling FEMA to be very easy. This is a topic which generally people say that it's quite difficult, but I don't think there's anything like that. We are comfortably able to solve all the questions as well. Tomorrow, what we are gonna do is we are going to do a nice revision covering all the topics, and then मैं आपको बोलूंगा टाटा बाय बाय। ओके यारो, कोई भी सवाल है तो पूछ सकते हैं, otherwise that will be all for this session. The session was merely made, मैंने सोचा था उससे ज़्यादा समय लग गया, बट हाँ, द सेशन वाज merely made. शुरुआत में बहुत ज़्यादा स्लो हो गए थे हम, इसलिए the session was merely made for understanding all the past year questions, all these type of questions, question bank. Now we are done with this. Now what we are going to do, we are going to revise nicely and we'll be all sorted. Okay, आपसे आज की अपेक्षा मेरी ये रहेगी कि आप अच्छे से, आप बहुत अच्छे से ये पूरा, बहुत अच्छे से ये पूरा जो चैप्टर एक बार रिवाइज करके आओ, ताकि नेक्स्ट सेशन में आप मेरे साथ और अच्छे से रिवाइज कर पाए। Okay, that will be all for this session. Thank you so much for your nice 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 patience, and I will see you people tomorrow. Thank you so much. Bye bye.